एक छोटी सी कहानी बताता हूं। मैं कहता हूं बच्चों दो बच्चे लेते हैं हम, है ना। आपको तो पता ही है मेरी ड्राइंग कितनी अच्छी है। ये देखो, एक बच्चा हमने बना दिया ये, और एक बच्चा हमने बना दिया ये, ठीक है। हालांकि बच्चों देखने में थोड़े से पतले हैं। ये पतले क्यों हैं? क्योंकि खाना कम खाते हैं, है ना, इसीलिए ये कम खाना खाते हैं, इसलिए थोड़े से दोनों पतले हैं। लेकिन कोई बात नहीं, अब ये मोटे हो जाएंगे, है ना। अभी इनको मोटा कर देते हैं, दिक्कत मत लीजिए। बच्चों ये दो छोटे छोटे बच्चे हैं, एक का नाम है छोटू, एक का नाम है छोटू और एक का नाम है क्या, चिंटू। चिंटू रख देते हैं ना, एक का नाम रखते हैं चिंटू। किसी का नाम चिंटू है क्या? घर का नाम चिंटू हो, बड़ा ही प्यारा नाम है, छोटू और चिंटू। अब बच्चों क्या हुआ, ये छोटू और चिंटू इनके पास ना दो अलग अलग टाइप के क्या हैं, सिक्के हैं, है ना। पैसे के जो सिक्के होते हैं वो अलग अलग टाइप के हैं। अब कौन कौन से अलग टाइप के हैं, मैं कहूं अगर इसके पास बच्चों फाइव रुपीज के कॉइन्स हैं, कॉइन्स कितने हैं, फाइव रुपीज के कॉइन्स है। किसके पास? छोटू के पास। और जो हमारा बच्चा चिंटू है, जो चिंटू है बच्चों, चिंटू के पास है टू रुपीज के कॉइन। कौन से कॉइन है? चिंटू के पास है टू रुपीज के कॉइन। चिंटू के पास कौन से हैं? टू रुपीज के कॉइन। अब जब चिंटू के पास टू रुपीज कॉइन है तो बच्चों मैं अगर आपसे ये पूछूं, इन दोनों के पास ना इक्वल अमाउंट है। क्या है? इन दोनों के पास बच्चों इक्वल अमाउंट है। क्या है? दोनों के पास इक्वल अमाउंट। तो क्या आप ये बता सकते हो, क्या आप ये बता सकते हो क्या कि दोनों के पास कितने रुपए हैं? आपने इसका आंसर टेन ही क्यों दिया? क्या आप लोग इसको ऐसे नहीं कह सकते थे कि अगर दोनों के पास ट्वेंटी रुपीज होते, अगर दोनों के पास ट्वेंटी रुपीज होते तब भी तो दोनों का अमाउंट बराबर होता? क्योंकि यस सर होता तो बराबर, लेकिन लेकिन आपने क्या लिया बच्चों, आपने मेरे को आंसर बताया टेन रुपीज। अब टेन रुपीज ही आपने इसलिए बताया क्योंकि ये क्या है, मिनिमम वैल्यू है। क्या है ये? एक मिनिमम वैल्यू है। अब मिनिमम वैल्यू है, ये क्या है, मिनिमम वैल्यू। तो आपने मिनिमम वैल्यू ही बताया। अब हम मिनिमम को बच्चों क्या लिख सकते हैं, मिनिमम को हम लिख सकते हैं लीस्ट। क्या लिख सकते हैं? लीस्ट, यानी कि कम से कम। बच्चों हम पढ़ेंगे LCM and HCF ही पढ़ेंगे। ओके चलिए, तो जरा एक छोटी सी लाइन हो जाए बच्चों। कहते हैं कि अब जब आंखों में अरमान लिया, जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, तो मुश्किल क्या आसान किया, भाई ठान लिया तो ठान लिया, है ना। अब ठान लिया तो ठान लिया, और आप लोग भी ठान लीजिए कि बच्चों हम लोग शुरू से लेके अंत तक बने रहेंगे, शुरू से लेके एंड तक बने रहेंगे और इस चैप्टर को आज फिनिश कर देंगे, है ना। इस चैप्टर को फिनिश कर देंगे, ठीक है, समझ गए। ये चैप्टर बच्चों इतना इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अगर मैं आपको बताऊं तो पता है टू थाउजेंड।
में, 2023 में इसके तीन क्वेश्चंस आए हुए थे इसी चैप्टर से, इसी चैप्टर से। और बच्चों कमाल की बात तो ये है कि 2019 में इसी चैप्टर से, इसी चैप्टर से बच्चों सेवन क्वेश्चंस आए थे। देख रहे हो, एक ही चैप्टर से अगर सेवन क्वेश्चंस आ जाएं, अगर एक ही चैप्टर से सेवन क्वेश्चंस आ जाए तो बेटा क्या होगा, सोने पे सुहागा हो जाएगा फिर तो, है ना। तो सर आसान चैप्टर भी है, सेवन क्वेश्चंस भी हो जाएं वो भी एक ही साथ, तो क्या ही कहने, है ना, क्या ही कहने इसके। तो बच्चों धीरे धीरे हम जब आगे बढ़ेंगे तो हम लोग इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी करेंगे, है ना। लेकिन पहले चैप्टर को जरा स्टार्ट करते हैं बच्चों। एलसीएम कहता था, LCM of two or more numbers is the smallest number, is the smallest number which is multiple of each of the number. जो कि बच्चों क्या होता है, हर एक नंबर का मल्टीपल होता है, लेकिन एक वर्ड होता है बच्चों, एक कीवर्ड है, इसको बोलते हैं स्मॉलेस्ट। क्या होना चाहिए, स्मॉलेस्ट होना चाहिए। अब जरा मैं आपको देखो लिख के बताता हूं। जैसे मैंने बोला हम क्या पढ़ने वाले, एलसीएम। क्या पढ़ने वाले बच्चों, एलसीएम। तो एलसीएम का मतलब क्या होता है, एलसीएम का मतलब होता है least, least common, least common multiple, least common multiple. अब बच्चों मल्टीपल का मतलब तो समझते हो आप लोग, मल्टीपल का मतलब क्या होता है, किसी भी नंबर की मल्टीप्लाई एक इंटीजर से कर देना, है ना। किसी भी नंबर की मल्टीप्लाई उसके इंटीजर से कर देंगे, या फिर अगर सिंपल भाषा में बोलें तो एक नंबर का अगर हम टेबल लिख दें तो वही क्या होता है, उसका मल्टीपल हो जाता है, वही क्या होता है, उसका मल्टीपल हो जाता है। तो बच्चों मल्टीपल में तो देखना है, लेकिन हमें क्या देखना है, कॉमन भी देखना है, और क्या होना चाहिए, लीस्ट। बच्चों लीस्ट का मतलब क्या होता है, लीस्ट का मतलब अगर होता हम देखें लोवेस्ट, क्या होता है, लोवेस्ट, है ना। अब इसको एक और भाषा में बोले बच्चों तो लोवेस्ट को हम बोल सकते हैं मिनिमम। क्या बोल सकते हैं, मिनिमम, मिनिमम। और इसको हम ये भी बोल सकते हैं स्मॉलेस्ट। क्या बोल सकते हैं बच्चों, स्मॉलेस्ट, है ना। कहता है लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल या फिर least common multiple, minimum common multiple, smallest common multiple. अब आते हैं जरा आगे, भाई एलसीएम फाइंड कैसे करते हैं, एलसीएम फाइंड कैसे करते हैं। एलसीएम का मीनिंग तो हमने समझ लिया, लेकिन एलसीएम को फाइंड कैसे करना है। तो बच्चों एलसीएम को फाइंड करने के लिए टू मेथड्स हैं। कितने मेथड्स हैं, टू मेथड्स। अब वो मेथड्स कौन कौन से हैं, कौन कौन से मेथड्स हैं, तो मैंने लिख रखे हैं सामने। एक होता है बच्चों प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड और एक होता है common division method. Prime factorisation method और एक होता है कॉमन डिवीजन मेथड। अब इसको अप्लाई कैसे करते हैं, अब इसको अप्लाई कैसे करते हैं, तो मैं आपको एक क्वेश्चन, मैं आपको थोड़े से क्वेश्चन कराता हूं जरा पहले, है ना, दोनों तरीके से। देखिए बच्चों, अच्छा सपोज करिए मैंने आपको ये क्वेश्चन दिया है, छोटा सा क्वेश्चन है, कहता find the, find the LCM of, find the LCM of LCM of 12, 12 and 16। बच्चों आपको दो नंबर्स गिवन कर रखे हैं 12 एंड 16, आपको ना इसका मल्टीपल लिखना है। क्या लिखना है? कॉमन मल्टीपल, यानी कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अब इसे कैसे करते हैं जरा देखो बच्चों, अगर हम बिल्कुल बेसिक की बात करें तो 12 के मल्टीपल्स क्या हो सकते हैं? तो आपको सर 12 के मल्टीपल हो सकते हैं 12 वन या 12, 12 टू या 24, 12 थ्री या 36, 12 फोर या 48, 12 फाइव या 60, 12 सिक्स या 72। अब यहीं तक छोड़ देते हैं। अब जरा 16 का देखते हैं बच्चों, तो 16 का देखेंगे तो क्या होगा, 16 वन या 16, 16 टू या 32, 16 थ्री या 48, 16 फोर या 64, 16 फाइव या 80, 16 फाइव या 80, है ना, और 16 सिक्स या 96। ऐसे करके और भी आगे लिख सकते हैं। लेकिन बच्चों ध्यान दो, अब 12 में और 16 में कौन सा नंबर कॉमन हुआ? 12 में और 16 के मल्टीपल्स में कौन सा नंबर कॉमन हुआ? तो आपको सर यहां से हुआ 48 और यहां से भी क्या हुआ 48। अब यही तो क्या है कॉमन, क्या है कॉमन, और मल्टीपल भी है और सबसे छोटी भी है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं lowest common multiple, lowest common multiple. तो एक तरीका तो ये है आपको फाइंड करने का कि आप सबके क्या करेंगे, सबके पहले मल्टीपल लिख देंगे, उसके बाद कॉमन निकाल लेंगे। तो कहें सर ऐसे तो बहुत हार्ड होगा, है ना, हम कितने ही मल्टीपल लिखेंगे, कोई आसान तरीका बताइए। तो बच्चों इसका एक आसान तरीका भी है, इसका एक आसान तरीका भी है। अब कैसे आसान तरीका देखिए जरा, हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं बच्चों, जैसे ये नंबर था आपका क्या 12 एंड 16, 12 एंड 16, हम इसको बच्चों प्राइम फैक्टराइजेशन से सॉल्व करेंगे। अब प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होता है बच्चों, तो प्राइम फैक्टराइजेशन के लिए पहले जरा सी नॉलेज गेन कर लेते हैं, पहले हम जरा सी नॉलेज गेन कर लेते हैं कौन सी, प्राइम नंबर्स की। कौन सी नॉलेज कर, गेन करते हैं, प्राइम नंबर्स की। चलिए अब मुझे ये बताइए प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं बच्चों, इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या होगी, कैसे नंबर्स को हम प्राइम नंबर्स कह सकते हैं, कैसे नंबर्स को हम प्राइम नंबर कह सकते हैं। भाई प्राइम नंबर पता होगा तभी तो प्राइम फैक्टराइजेशन कर पाएंगे ना। अब प्राइम नंबर ही नहीं पता, प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे करेंगे? तो पहले जरा प्राइम नंबर के बारे में पढ़ते हैं। प्राइम नंबर ऐसे नंबर हो सकते हैं, अगर हम ध्यान दें, अगर हम बात करें किसे कहेंगे exactly two factor, exactly two factors, कि ऐसे नंबर बच्चों जिसके फैक्टर्स कितने होते हैं, टू, टू फैक्टर्स होते हैं। या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं हम जो कि नंबर कैसे होते हैं, सेल्फ डिविजिबल, सेल्फ डिविजिबल। ऐसे नंबर जो सेल्फ डिविजिबल होते हैं उनको क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर, वन को छोड़ के, है ना, क्योंकि वन से तो सारे नंबर डिवाइड हो जाते हैं। अब वो टू फैक्टर्स कौन कौन से होते हैं बच्चों, ये जो दो फैक्टर होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, वो दो फैक्टर होते हैं, एक होता है वन और एक होता है इटसेल्फ।
एक होता है वन और एक होता है इट सेल्फ, एक होता है वन, एक होता है इट सेल्फ। ऐसे ही नंबर्स को हम क्या बोलते हैं? Prime numbers. ऐसे ही नंबर्स को हम क्या बोलते हैं बच्चों? प्राइम नंबर्स बोलते हैं। तो सबसे छोटा प्राइम नंबर क्या हो सकता है? क्या वन प्राइम नंबर हो सकता है कि नहीं? अब मैं आपको बताता हूं कि वन एक प्राइम नंबर क्यों नहीं है। बच्चों अगर हम ध्यान दें वन, तो वन का अगर हम फैक्टर देखें तो बच्चों वन के लिए वन तो इंडिविजुअल होगा ही होगा, लेकिन इसका जो इट सेल्फ है, इसका जो बच्चों इट सेल्फ है वो भी क्या होगा? वो भी तो आपका वन ही होगा, वो भी तो क्या होगा आपका वन ही होगा। इसीलिए तो दोनों के फैक्टर क्या हुए? एक ही तो हुआ, यानी कि वन। लेकिन मैं फैक्टर कितने चाहिए? टू। अब टू फैक्टर्स नहीं है, इसीलिए वन क्या नहीं होता, एक प्राइम नंबर नहीं होता। वन एक प्राइम नंबर नहीं होता, समझ गए? अगर कोई पूछे कि वन प्राइम नंबर क्यों नहीं होता, क्योंकि वन के दो फैक्टर ही नहीं होते, इसलिए वन प्राइम नंबर नहीं होता। अब वन प्राइम नंबर नहीं है तो प्राइम नंबर है कौन? प्राइम नंबर है बच्चों टू, टू के बाद आता है थ्री, थ्री के बाद है, हाँ सर फोर नहीं होता, फोर नहीं होता, टू के बाद बच्चों आएगा फाइव, फाइव के बाद आएगा क्या? सेवन, सेवन के बाद आएगा इलेवन, इलेवन के बाद थर्टीन, थर्टीन के बाद सेवनटीन, सेवनटीन के बाद नाइनटीन, नाइनटीन के बाद बच्चों ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री के बाद twenty nine, twenty nine, then after thirty one, thirty seven, forty one, forty three, forty, forty seven, forty seven के बाद बच्चों आता है फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री के बाद आता है फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन के बाद आता है सिक्सटी वन, सिक्सटी वन के बाद आता है बच्चों सिक्सटी सेवन, फिर आता है सेवेंटी वन, देन आता है आपका सेवेंटी थ्री, देन आता है आपका सेवेंटी नाइन, देन आपका आता है एटी थ्री, उसके बाद आता है एटी नाइन एंड नाइन्टी सेवन। अगर हम बात करें बच्चों हंड्रेड भी एक प्राइम नंबर नहीं होता, तो वन से लेके हंड्रेड तक, वन से लेके हंड्रेड तक टोटल इतने ही प्राइम नंबर्स होते हैं, है ना। How many total prime numbers, how many total prime numbers, how many total prime numbers are there, are there from, from one to hundred. One से लेके हंड्रेड तक कितने प्राइम नंबर हो सकते हैं? आंसर कितना होगा बच्चों इसका? ट्वेंटी फाइव होगा, आंसर होगा ट्वेंटी फाइव। अब इसी को अगर मैं एक्सप्लेन करके और आपसे पूछूं बच्चों, इसी को मैं एक्सप्लेन करके आपसे एक और चीज पूछूं कि one to fifty, one to fifty, आपको वन से लेके फिफ्टी तक प्राइम नंबर्स बताने हैं। क्या होगा बच्चों? फिफ्टीन। क्या होगा? फिफ्टीन प्राइम नंबर्स होते हैं। वन से लेके हंड्रेड तक देखें तो ट्वेंटी फाइव, वन से लेके फिफ्टी तक देखें तो फिफ्टीन। अब इसी को आगे देखते हैं जरा। अब अगर मैं बच्चों आपसे ये पूछ लूं, अब तो बता ही दोगे ये तो, कहो सर ये तो वेरी इजी क्वेश्चन है। 51 टू 100, 51 टू 100 बच्चों, 51 से लेके 100 तक कितने प्राइम नंबर्स हो सकते हैं? 25 में से 15 तो यहाँ बच गए, बचे 10। इसका आंसर क्या होगा बच्चों? 10 होगा। इसका आंसर क्या होगा? 10। 10 प्राइम नंबर्स होते हैं आपके 51 से लेके 100 तक, 51 से लेके 100 तक। प्राइम नंबर आपने पढ़ लिए। अब प्राइम फैक्टराइजेशन पे आते हैं बच्चों। क्या करते हैं इसमें, हम नंबर्स को ना प्राइम नंबर से डिवाइड कर देते हैं। हम नंबर्स को क्या करते हैं, प्राइम नंबर से डिवाइड। कैसे करते हैं जरा भाई, 12 है, अब 12 को सबसे पहले किससे डिवाइड करेंगे? तो हमेशा आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में चलना होता है। सबसे पहले 2, उसके बाद 3, then 5 and then उसके बाद 7 एंड सो ऑन, ऐसे आगे बढ़ते रहते हैं। तो ये नंबर सबसे पहले किससे डिवाइड होगा? आप कहेंगे सर ये नंबर सबसे पहले 2 से डिवाइड होगा, तो हम इसे 2 से डिवाइड कर देते हैं। भाई 2 से डिवाइड करेंगे बच्चों तो कितना आएगा, 2 6 जा 12। अब अगेन 2 से डिवाइड हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है सर। 2 3 जा 6। अब ये डिवाइड किससे होगा? अब 2 से तो डिवाइड नहीं होगा, अब डिवाइड किससे होगा? ये डिवाइड होगा 3 से, तो 3 वंस are 3। ये इसकी क्या होगा बच्चों, प्राइम फैक्टराइजेशन। अब जरा 16 पे आते हैं, अब जरा 16 पे आते हैं, तो 16 को करते हैं, क्या होगा, 2 8 जा 16, 2 4 जा 8, 2 2 जा 4 और 2 1 जा 2 हो गया। अब इसके बाद क्या लिखना है आपको, निकालना है इसका एलसीएम। क्या निकालना है, एलसीएम। अब एलसीएम कैसे फाइंड करते हैं, तो बच्चों आप ये देखो, इसमें जो 2 है वो मैक्सिमम कितने बार लिखा हुआ है, इसमें जो 2 है वो मैक्सिमम कितने बार, तो कहो सर यहाँ तो 2 टाइम्स है, यहाँ है 4 टाइम्स। तो जो भी मैक्सिमम टाइम्स होगा आपको उतने ही बार क्या लिखना होगा, वो प्राइम नंबर लिखना होगा। तो मैं इस 2 को कितने टाइम्स लिखूंगा, 4 टाइम्स। 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2, है ना, 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2। अब यहाँ पे देखो क्या बचा है, 3। अभी 3 कितने टाइम्स है सर, ये तो सिंगल ही है, एक ही बार है, तो इसको लिखेंगे एक बार, तो आ जाएगा 3। अब इन सब की आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16, 3 जा 16, 3 जा 48। इसलिए बच्चों उसका एलसीएम क्या हो जाएगा, 48। ये क्या है, प्राइम फैक्टराइजेशन। अलग अलग करके, अलग अलग करके उसको पहले क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, फिर उसकी जो मैक्सिमम पावर होती है, यानी कि जितने टाइम्स मैक्सिमम प्राइम नंबर लिखा होगा उसको लिख के फिर हमें क्या करना होगा, मल्टीप्लाई। ये क्या है बच्चों, ये है प्राइम फैक्टराइजेशन। ये क्या है, प्राइम फैक्टराइजेशन। अब इसका एक और बताया था आपको कि कॉमन डिवीजन मेथड भी होता है। अब जरा कॉमन डिवीजन पे भी डिस्कस कर लेते हैं ना, कॉमन डिवीजन पे भी डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। जैसे मैं क्वेश्चन बिल्कुल सेम रखूंगा, 12 एंड 16, 12 एंड 16। अब इसको सॉल्व करना है कॉमन डिवीजन मेथड से। अब जरा सॉल्व करते हैं, देखो क्या आएगा बच्चों। लिखा है 12 और 16। जो प्राइम फैक्टराइजेशन हम अलग अलग कर रहे थे, जो प्राइम फैक्टराइजेशन हम अलग अलग कर रहे थे, उसको अब हम क्या करेंगे, एक साथ करेंगे। उसको अब हम क्या करेंगे, एक साथ करेंगे। अब जरा एक साथ करते हैं, देखिए कैसे करते हैं भाई। टू से डिवाइड करेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, इसको भी डिवाइड करिए, टू एट जा सिक्सटीन। दोनों नंबर्स को अलग अलग डिवाइड करना हो, एक ही साथ डिवाइड करना होता है। दोनों नंबर को एक ही साथ डिवाइड करते हैं लेकिन अलग अलग, है ना। अब दोबारा टू से डिवाइड करिए, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट। अब डिवाइड करिए टू से फिर से, तो बच्चों ध्यान दो, अब ये तो डिवाइड नहीं होगा। अब जो नंबर डिवाइड नहीं होता हम उसको डिवाइड नहीं करते, हम उसको as it is note down कर देते हैं। तो टू टू जा फोर, अब क्या टू से डिवाइड करेंगे? हाँ, जब तक टू से डिवाइड करना है जब तक कोई नंबर टू से डिवाइड होना बंद ना हो जाए। अब देखो वन आ गया ना, तो वन क्या तो डिवाइड कर ही नहीं सकते। अब नंबर को चेंज करना होगा, तो टू के बाद कौन सा नंबर आता है? थ्री। तो three one are three, three one are three. देखो वन वन आ गया ना, वन वन आते ही समझ लीजिए कि एलसीएम क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब आपको फाइंड करना है एलसीएम, एलसीएम। तो एलसीएम फाइंड करिए, क्या हो जाएगा? एलसीएम हो जाएगा बच्चों two multiply two multiply two multiply two multiply three, है ना। ये जितने भी नंबर्स होते हैं इन सबकी हम क्या कर देते हैं, इन सबकी मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा आपका 48। आंसर आएगा बच्चों क्या? 48। देखो पहले क्या आ रहा था? 48 आ रहा था, अभी भी क्या आ रहा है? 48 ही आ रहा है। एक मेथड और सिखाऊंगा हटके, है ना भाई, कुछ ना कुछ तो अलग होना चाहिए। अब जरा ध्यान दीजिए, मैंने बच्चों आपको ये बोला कि ट्वेल्व, ट्वेल्व एंड सिक्सटीन आपको क्या करना था, इसका आपको इसका बच्चों क्या लेना था, एलसीएम लेना था ना, क्या लेना था, एलसीएम। तो मैं आपको बताऊं एलसीएम कैसे लेते हैं, एक आसान ट्रिक, एक आसान ट्रिक देखिए बच्चों। ट्रिक में क्या करते हैं हम लोग, जो बड़ा नंबर होता है ना, इसमें से जो भी बड़ा नंबर हो आप उसका टेबल लिख दो। क्यों सर कैसे भाई, 16 है, 16 का टेबल लिखो, 16 वन जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू। अब आप ये देखो क्या ये नंबर, क्या ये नंबर 12 के टेबल में आता है? क्योंकि नहीं सर, तो 16 का टेबल एक और लिखो। तो अगर 16 थ्री जा फोर्टी एट, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, अब क्या 48 इसके टेबल में आता है? क्योंकि हाँ सर 48 तो इसके टेबल में आता है। तो बच्चों यही क्या हो जाएगा आपका एलसीएम, यही हो जाएगा आपका एलसीएम हो जाएगा। समझ गए क्या करना है, बड़े नंबर का टेबल लिखना है और जो भी पहली वैल्यू यानी सबसे छोटी वैल्यू, सबसे छोटी वैल्यू कॉमन हो जाएगी बाकी अदर्स नंबर में, वही आपका क्या हो जाएगा एलसीएम, वही आपका क्या हो जाएगा एलसीएम हो जाएगा, है ना। चलो मैं आपको जरा एक क्वेश्चन और लेके बताता हूं इसका कि ये एलसीएम कैसे हो जाएगा। देखो अब आपको क्या करना है, इनका एलसीएम लेना है। तो इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन है आपके सर 9 है। आप ना 9 का टेबल लिखो, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन। क्या ये 18 6 के टेबल में आता है? आता है सर, लेकिन 4 में नहीं आता। तो दोनों में कॉमन होना चाहिए। अगर दो से ज्यादा नंबर है तो सब में ही कॉमन होना चाहिए, क्योंकि इसका नाम ही क्या है, कॉमन मल्टीपल।
अब जरा आगे देखिए 27, तो सर 27 तो 6 में भी नहीं आता, 4 में भी नहीं आता। आगे बढ़ जाते हैं 36, बच्चों 36 कहोगे हाँ सर ये जो 36 है ना वो 6 में भी आता है, 4 में भी आता है, और यही क्या है बच्चों इसका एलसीएम, यही क्या है इसका एलसीएम। तो टेबल लिख के भी आप लोग एलसीएम फाइंड कर सकते हैं। इसका आंसर करके बताओ तो मैंने कि find the LCM of 10, 20 and 30। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अब जरा इस पर आप फॉर्मूला लगाइए, आप इस पर तीनों में से कोई भी फॉर्मूला लगा सकते हैं। आपको चाहे प्राइम फैक्टराइजेशन करना हो, कॉमन डिवीजन करना हो, या फिर हमने जो आपको जादू सिखाया था है ना, कौन सा वाला टेबल वाला, आप वो भी कर सकते हैं। अब हम इस पर वो फॉर्मूला लगाएं, देखो ये 30 दे रखा है ना, इसका टेबल लिख दो, 30 टू जा 60। क्या ये 60 10 के टेबल में आता है? क्योंकि हाँ सर आता है। क्या ये 60 20 के टेबल में आता है? आता है सर। यही इसका आंसर है, यही इसका आंसर है मेरे प्यारे बच्चों। D for Devsena, D for Devsena. Next question के लिए रेडी हो क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए रेडी हो क्या बच्चों? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहता find the LCM of 2 6 8 9। बच्चों देखो अब आपको पहले 2 नंबर दिए, फिर 3 नंबर दिए, अब आपको मार्क्स कितने नंबर दे दिए? 4। 4 नंबर्स का आपको क्या निकालना है? 4 नंबर्स का आपको निकालना है एलसीएम। जरा बताइए करके क्या होगा इसका आंसर, जरा हम लोग ट्राई करें। अच्छा सर 9 का अगर टेबल देखें तो 9 वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, सर 18 तो 6 के टेबल में आता है, 2 में आता है, 8 में नहीं आता है ना। नाइन थ्री जा थर्टी सिक्स, नाइन फोर जा, सॉरी बच्चों 27 रह गया ना, thirty six, forty five, fifty four, sixty three, seventy two, seventy two बच्चों, सेवेंटी टू, सेवेंटी टू सबके नंबर में आता है, 2 में भी आता है, 6 में भी आता है, 8 में भी और 9 में भी आता है। हाँ हाँ वेरी गुड बच्चों, बहुत बढ़िया, 72 is the right answer. इसको क्यों ना एक मेथड से भी करके देखा जाए तो बच्चों मेथड से अगर करना होता है तो कॉमन डिवीजन करते हैं। क्या करते हैं? कॉमन डिवीजन। देखिए 2, 6, 8 और 9। अब जरा इसे करते हैं। सबसे पहले डिवाइड किससे करेंगे? 2 से। 2 वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, और सर 9 तो डिवाइड नहीं होगा, ऐसे ही लिख दो, ऐसे ही लिख दो, है ना। चलो फिर 2 से डिवाइड करते हैं, 2 वन जा टू, थ्री से तो डिवाइड नहीं हो सकता, टू टू जा फोर और 9 तो डिवाइड नहीं होगा सर, 9 ही लिखना पड़ेगा। अभी भी एक नंबर ऐसा है, अभी भी एक नंबर ऐसा है जो 2 से डिवाइड हो रहा है, तो जब तक 2 से डिवाइड होना बंद नहीं होगा हम डिवाइड करते रहेंगे। 2 वन जा टू, थ्री, टू वन जा टू और ये 9। अब डिवाइड करेंगे बच्चों 3 से, अब डिवाइड करेंगे 3 से, तो 3 वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, वन तो वन ही है और थ्री थ्री जा नाइन। अब करिए 3 से, तो 3 वन जा थ्री, वन वन वन, और जब सारे ही 1 हो जाएं तो क्या हो गया? एलसीएम कंप्लीट हो गया। अब मल्टीप्लाई कर दें, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर थ्री जा सेवेंटी टू, ट्वेंटी फोर थ्री जा सेवेंटी टू। बच्चों किसी को अगर टेबल नहीं आता 24 का तो कल एक मेथड बताया था कि 24 की मल्टीप्लाई करो, देखो 3 4 जा 12, इसका मतलब बच्चों क्या आना चाहिए सर? 2 आना चाहिए, और 2 एक ही ऑप्शन में है, 72। 72 is the right answer. Next question देखते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आपके लिए। कहता find the smallest number divisible by 9, 12 and 15। बच्चों बच्चों स्मॉलेस्ट नंबर, स्मॉलेस्ट नंबर का मतलब क्या होगा? क्योंकि सर स्मॉलेस्ट नंबर हम लोग LCM में ही फाइंड करते हैं, LCM ही फाइंड करते हैं। तो जरा LCM निकालने को सर सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? सबसे बड़ा नंबर तो 15 है। अब जरा करके देखो बच्चों, कभी-कभी इजी रास्ता ना बहुत बड़ा भी हो जाता है, कभी-कभी आसान रास्ता बहुत बड़ा हो जाता है। अब अगर आप इसको टेबल से लिख के करोगे ना तो थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा आपको, थोड़ा सा क्या होगा, डिफिकल्ट होगा। तो मैं आपको एक बात और बताऊं, एक बात आपको और बताऊं, मैं एक तरीके से और कर सकते हैं डिवाइड करके। आप ना ये देखो इनमें से सबसे बड़ा नंबर कौन है और सबसे बड़े नंबर से सबसे बड़ी वैल्यू डिवाइड कर दो, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, है ना। जैसे 15 से ये डिवाइड हो जाएगा, 15 से ये भी डिवाइड हो जाएगा, ये भी हो जाएगा डिवाइड और ये भी हो जाएगा डिवाइड। अब आप 12 से करके देखो तो कहोगे सर 12 से ये तो डिवाइड हो जाएगा, लेकिन ये वाला डिवाइड नहीं होगा, ये डिवाइड हो जाएगा, ये वाला नहीं होगा, है ना। तो ऐसे सारे नंबर चेक करने पड़ेंगे। तो हम क्या करें, हम नंबर को चेक ना करके हम इसको निकाल ही लेंगे, है ना, फाइंड कर लेंगे, क्योंकि हमें तो मेथड आता ही है। 9 12 15, भाई सबसे पहले डिवाइड किससे करेंगे बच्चों? सबसे पहले डिवाइड करेंगे 2 से, 2 से डिवाइड करेंगे 9, 2 6 या 12, 15 को 15 ही लिखेंगे। अब आ जाएगा फिर से 2 से करेंगे 9 3 एंड then क्या हो जाएगा 5। ओके चलिए अब किससे डिवाइड करेंगे बच्चों? अब कहें सर 3 से, तो 3 3 जा 9, 3 1 जा 3 और 5। जो डिवाइड नहीं होता उसको as it is note down कर देते हैं 1 1 5। अब एट the end किससे डिवाइड करेंगे? 5 से, तो 5 1 जा 5, 1 और 1, है ना। हमने क्या कर दिया इसका प्राइम फैक्टराइजेशन, वो भी कॉमन डिवीजन से। अब इनकी आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, इनकी मल्टीप्लाई करिए, 2 2 जा 4, 3 जा 12, 12 3 जा 12 3 जा 36 और 36 5 जा 180, 36 5 जा 36 5 जा 180 और यही है आपका आंसर, यही है आपका answer D, D for Devsena is the right answer. कहता find the least common multiple of 15, 20 and 45, 15, 20 and 45। अब ये क्वेश्चन टेबल वाले से कर सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें 50 45 की, तो 45 टू जा 90 होगा, 45 थ्री जा 135 होगा और 45 फोर जा क्या होगा बच्चों 180 को। सर इतनी जल्दी कैसे करते हो, इतनी जल्दी कैसे करते हो सर? इसे करने के लिए बच्चों प्रैक्टिस चाहिए होती है। क्या चाहिए होती है? प्रैक्टिस। कितने बच्चे ये मानते हैं कि मैथ को केवल प्रैक्टिस करके ही क्या कर सकते हैं, इजी बनाया जा सकता है? बताइए कितने बच्चों का ऐसा मानना है कि मैथ्स को बच्चों हम लोग बिना प्रैक्टिस करें तो बिना प्रैक्टिस करे तो हम मैथ्स को आसान बना ही नहीं सकते, लेकिन जो मैथ्स को बना लेता है, जो बच्चों मैथ्स की प्रैक्टिस को कर लेता है, उसके लिए मैथ्स बेटा बिल्कुल आसान, मैथ्स उसके लिए बिल्कुल ही आसान हो जाती है, है ना, वो उसको एक अलग ही लेवल से कर सकते हैं। बच्चों देखो जरा, अब ये 20 है भाई, 20 के टेबल में 90 नहीं आता, 135 नहीं आता, 180 आता है। ये 180 बच्चों 15 के टेबल में भी आता है, 180 15 के टेबल में भी आता है। डिवाइड करके देख सकते हैं। भाई टेबल में आने का मतलब क्या होता है, ये इससे कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, है ना। देखो मैं आपको करके दिखा तो सर नहीं मानते, करके दिखाओ, आओ बेटा। 15 वन जा 15, बच गया 3 0, 15 टू जा 30। देखो डिवाइड हो गया ना, कंप्लीट डिवाइड हो गया। इसीलिए इसका आंसर क्या होगा, इसीलिए बच्चों इसका आंसर होगा डी, डी फॉर देवसेना। नेक्स्ट देखिए जरा, कहता which of the following number is divisible by 4, 8, 16 and 12। अब बच्चों कहीं पर इसमें उसने लीस्ट नहीं लिखा, कहीं पर उसने लीस्ट नहीं लिखा, लोवेस्ट नहीं लिखा, मिनिमम नहीं लिखा, स्मॉलेस्ट नहीं लिखा। तो जब आपको ऐसा क्वेश्चन मिले और आपसे ये पूछे कि एक ऐसा नंबर बताइए जो बाकी नंबर से क्या हो जाए, डिविजिबल, क्या हो जाए बच्चों, डिविजिबल हो जाए, तो इसका मतलब भी आपको समझ जाना है क्या फाइंड करना है, एलसीएम। तो 4, 8, 16 और 12। अब एलसीएम फाइंड करिए। सर 16 का टेबल ना लिख दें, 16 वन जा 16, 16 टू जा 32, 16 थ्री जा 48 को सर भाई जो 32 है 4 के टेबल में आता है, 8 के टेबल में भी आता है, 12 के टेबल में नहीं आता, नहीं ले सकते सर, लेकिन 48 को लिख सकते हैं क्योंकि ये 48 बच्चों 16 में भी आता है, 12 में भी आएगा, 8 में भी आएगा और 4 में भी आएगा। इसलिए इसका आंसर क्या होगा, सी। सी फॉर कैट, काइट माने बिल्ली, है ना, या फिर बेटा हमारी भाषा में बोले तो sir C for Kattappa. LCM of two prime numbers, ओहो हो, इससे पहले बच्चों हम आपको थोड़ी सी थ्योरी बताएंगे, इससे पहले हम आपको थोड़ी सी एक थ्योरी बताएंगे। अब थ्योरी क्या होती है सुनिए जरा मेरी बात ध्यान से। मैं अगर बच्चों कहूं कि मैंने यहां पे ना नंबर्स लिख रहा हूं, क्या लिख रहा हूं, नंबर्स, और आपको मुझे बताना है उसका एलसीएम। क्या बताना है उनका, बताना है मुझे एलसीएम बताना है। एक तरफ नंबर लिखेंगे, एक तरफ क्या लिखेंगे, एलसीएम। अब जरा मुझे नंबर बताइएगा, अब जरा आप लोग मुझे इसका नंबर बताइएगा क्या हो। जैसे मैंने बच्चों एक नंबर लिखा है two, two and three, two and three, आपको इसका एलसीएम टाइप करना है, है ना। Two and three, three five and seven, three five and seven. मैं अगर बोलूं two three and seven, two three and seven, two three and seven, चलो चार नंबर ले लेते हैं।
टू थ्री फाइव और सेवन। अब ये नंबर्स हैं, आपको इस नंबर्स के एलसीएम फाइंड करने हैं। इसका एलसीएम आया सिक्स, इसका एलसीएम आया one zero five, one zero five और इसका एलसीएम कितना आया टू थ्री जा सिक्स, फाइव जा थर्टी सेवन जा टू हंड्रेड टेन, कितना आया टू हंड्रेड टेन। अब आपने कैसे किया, आपने ये एलसीएम कैसे किया? तो कोई सर मैं अगर आपको एक बात बताऊं बच्चों, ये जो एलसीएम है ना, ये जो एलसीएम है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ही तो आ रहा है। अगर मैं, अगर मैं आप ध्यान से देखें बच्चों कि टू की मल्टीप्लाई थ्री से कर दूं तो सिक्स आ रहा है, अगर मैं थ्री की मल्टीप्लाई फाइव और सेवन से कर दूं तो आंसर वन जीरो फाइव आ रहा है। अगर मैं टू की मल्टीप्लाई थ्री, टू की मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई फाइव और सेवन से कर दूं तो आंसर क्या आ रहा है, टू हंड्रेड टेन ही तो आ रहा है। आप क्या समझे? आपको सर हम लोग को एक चीज और दिख रही है, क्या दिख रही है? आपने जो नंबर लिखे हैं ना, ये जो नंबर लिखे हैं ये नंबर नहीं है, ये नंबर नहीं है, क्या नंबर है? ये है सर प्राइम नंबर, ये है प्राइम नंबर। और प्राइम नंबर का बच्चों जो एलसीएम होता है वो इक्वल होता है किसके? प्रोडक्ट के। किसके इक्वल होता है? नंबर्स के प्रोडक्ट के, नंबर्स के प्रोडक्ट के इक्वल होता है क्या? एलसीएम। किसका? प्राइम नंबर्स का, प्राइम नंबर्स का। अब देखो यही क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, the LCM of two prime numbers is always equal to their. C four बच्चों प्रोडक्ट, तो इसका आंसर क्या होगा? प्रोडक्ट, है ना। एलसीएम हमेशा टू प्राइम नंबर्स का किसके इक्वल होता है? प्रोडक्ट के इक्वल होता है, प्रोडक्ट के ही इक्वल होता है। जरा नेक्स्ट देखिए, कहता है the product of prime numbers is 247। अब बच्चों देखो क्वेश्चन कितना आसान है, ये ऐसा क्वेश्चन है जिसको आपको पढ़ के पेन को उठाने की भी जरूरत नहीं है। क्या होगा? 247, क्योंकि हमें पता है सॉल्व ही नहीं करना कि सर ये जो एलसीएम होता है ना ये उनके प्रोडक्ट के इक्वल ही होता है, तो डायरेक्ट आंसर क्या होगा? 247। डायरेक्ट आंसर क्या होगा? 247 ही क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। ओहो हो, अब बच्चों यही चेंज कर दिया है, कहता था LCM of two coprimes is always equal to. अब ये को प्राइम क्या होता है बच्चों? को प्राइम क्या होता है? को प्राइम तो अभी हम आगे जाके डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए आप इतना समझ लीजिए, को प्राइम ऐसे नंबर्स को बोलते हैं, को प्राइम्स ऐसे नंबर्स को बोलते हैं जिनके बीच में HCF क्या होता है? वन। HCF क्या होता है बच्चों? वन होता है। आपको सर ये HCF तो पढ़ा ही नहीं है, अभी पढ़ेंगे आगे, तो अभी आप याद कर लीजिए ऐसे नंबर जिनके बीच में कॉमन एक होता है, कॉमन फैक्टर क्या होता है बच्चों? वन होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं? को प्राइम। और को प्राइम के लिए भी बिल्कुल सेम आंसर होता है, उसके लिए भी क्या होता है, उसका एलसीएम प्रोडक्ट ही होता है, उसके लिए भी एलसीएम क्या होता है? प्रोडक्ट ही होता है। जब हम आगे HCF को पढ़ेंगे तब मैं वहां पे आपको को प्राइम को भी एक्सप्लेन कर दूंगा, है ना। कहता था प्रोडक्ट ऑफ टू को प्राइम्स। अब बच्चों यही क्वेश्चन देखो फिर से सेंटेंस में दे दिया कि प्रोडक्ट दिया है किसका? को प्राइम नंबर्स का, कितना है? 143। तो आंसर क्या होगा सर? प्रोडक्ट है तो क्या होगा? 143 इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, ओहो हो, आओ बच्चों जरा अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट शुरू हो जाते हैं ना। यहां से बच्चों इस क्वेश्चन पे चांद सितारे बना लीजिए, आप समझ लीजिए, है ना। अभी हम चांद पर पहुंचे थे तो आप लोग भी इन क्वेश्चनों पे चांद सितारे बना लीजिए, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहता है फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर। जैसे ही बच्चों आप ये देखो स्मॉलेस्ट नंबर, तो आप समझ जाओ कि सर इसका मतलब हमें फाइंड करना है एलसीएम, फाइंड करना है LCM which when divided by 24, 36 and 54 leaves a remainder 5 in each case। बच्चों अगर क्वेश्चन यहां तक होता, अगर ये क्वेश्चन यहां तक होता तब तो हम कर देते, लेकिन उसने ये बोला कि लीव्स ए रिमाइंडर, एक नया वर्ड है रिमाइंडर। अब जब रिमाइंडर वाले क्वेश्चन होते हो तो कैसे करते हैं इसको, ध्यान दीजिए। सबसे पहले जो नंबर्स आपको गिवन कर रखे हैं 24, 36 एंड 54, आपको इसका एलसीएम निकालना होगा। इसका आंसर क्या आ रहा है बच्चों, 216। अभी मैंने आपसे सिर्फ एलसीएम पूछा है, क्या पूछा है, एलसीएम पूछा है। अब देखो बच्चों, अब रिमाइंडर का क्या करना है। जब आप एलसीएम निकाल लेंगे और आपको जो स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है, तो स्मॉलेस्ट नंबर कैसे निकालते हैं हम, स्मॉलेस्ट नंबर, स्मॉलेस्ट नंबर हम लोग कैसे निकालते हैं, ये जो एलसीएम होता है ना, एलसीएम में ही रिमाइंडर को प्लस कर देते हैं, एलसीएम में ही रिमाइंडर को प्लस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 221। 221 is the right answer and here is the B option, B option is the right answer. अब बच्चों बिल्कुल सेम नंबर है, लेकिन थोड़ा सा क्या है, क्वेश्चन चेंज है। अब क्वेश्चन कैसे चेंज है, कहता है फाइंड द लीस्ट नंबर। अब हम लीस्ट नंबर से तो समझ गए कि लीस्ट नंबर से क्या निकालना है, एलसीएम, लेकिन कहता है which when divided by 4 5 6 and 7 the remainder 3 4 5 and 6। बच्चों जब हम डिवाइड करते हैं 4 5 6 7 से तो रिमाइंडर क्या बचता है, रिमाइंडर बचते हैं अलग अलग। देखो इस वाले क्वेश्चन में क्या था, इस वाले क्वेश्चन में क्या था, 5 इन ईच केस, हर एक केस में बिल्कुल सेम रिमाइंडर बच रहा था, लेकिन इसमें क्या है, रिमाइंडर बिल्कुल अलग अलग है। रिमाइंडर क्या है बच्चों, बिल्कुल अलग अलग है, है ना। जब हम 4 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आएगा 3, जब हम 4 5 से डिवाइड करेंगे तो 4, 6 से करेंगे 5 और 7 से करेंगे तो 6। अब ऐसा ही क्वेश्चन अब कैसे करें, जरा इस क्वेश्चन को करने के लिए ध्यान दीजिए भाई। पहला स्टेप बच्चों बिल्कुल सेम है, पहला स्टेप तो बिल्कुल सेम है। जिन नंबर से आपको डिविजुअल पूछा है आप उसका एलसीएम फाइंड करिए, क्या होगा, 420 होगा, बहुत सही। लेकिन अब क्या करें, आपको तो निकालना है लीस्ट नंबर। अब वो लीस्ट नंबर कैसे निकालते हैं बच्चों, लीस्ट नंबर कैसे निकालते हैं, लीस्ट नंबर तो मैंने आपको क्या बताया था, ये जो एलसीएम होता है इसमें हम क्या करते हैं, एलसीएम में रिमाइंडर को प्लस कर देते हैं। अब कौन सा रिमाइंडर प्लस करूं, रिमाइंडर तो अलग अलग है, तो याद रखेंगे जब रिमाइंडर अलग अलग होगा तब आपको ऐसा करना होगा। भाई 4 से डिवाइड कर रहे थे बच्चे तो क्या बच रहा था, 3, फोर से डिवाइड कर रहे थे क्या बच रहा था? थ्री। अच्छा, अगर हम फाइव से डिवाइड कर रहे थे क्या बच रहा था? फोर। सिक्स से डिवाइड कर रहे थे क्या बच रहा था? फाइव। और सेवन से डिवाइड कर रहे थे क्या बच रहा था? सिक्स। आपको हर एक कंडीशन में क्या करना है, इनको माइनस कर देना है। दोनों नंबर्स को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। और जब माइनस करेंगे तो आप एक चीज नोट करेंगे, क्या नोट करेंगे कि इनका जो डिफरेंस है ना कॉमन आएगा। इनका जो डिफरेंस आएगा बच्चों क्या आएगा, कॉमन आएगा। ध्यान से देख लीजिए, सब में डिफरेंस क्या आ रहा है, one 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 ही आ रहा है ना। आपको इस डिफरेंस को, आपको इस कॉमन डिफरेंस को क्या करना होगा, माइनस। क्या करना होगा, माइनस। हम रिमाइंडर को क्या करते थे, एलसीएम में प्लस। भाई लास्ट क्वेश्चन में देखिए हमने यहाँ क्या कर रखा है, प्लस। लेकिन जब आपको रिमाइंडर अलग-अलग मिले तब आपको करना है माइनस, तब करना है माइनस। तो आंसर कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा four hundred and ninety. Four hundred and ninety is the right answer, is the right answer, it means A. ये बेल्स वाला क्वेश्चन, इस पे भी तो बेटा जितने चांद सितारे बना लीजिए सब कम है, है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन आता ही आता है। आप लोग देखोगे तो 2023 में भी आया था क्वेश्चन ये। जब हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करेंगे तब आपको दिख जाएगा। ये कहता है बच्चों थ्री बॉल्स, बच्चों बॉल्स नहीं है बेल होंगी, बेल कर लो, three bells, three bells ring simultaneously. Simultaneously का मतलब होता है एक साथ, है ना। तीन बेल्स हैं एक साथ क्या करती हैं बच्चों, रिंग करती हैं, लेकिन रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम के बाद ट्वेंटी, थर्टी एंड फोर्टी मिनट्स। ये बच्चों बेल है, ये जो बेल्स है कैसे रिंग करती है, एक करती है हर ट्वेंटी मिनट के बाद, एक बेल करती है हर थर्टी मिनट के बाद, और एक बेल करती है हर फोर्टी मिनट के बाद। तो ऐसा करके जब वो बेल्स एक साथ स्टार्ट होती हैं तो कह रहा है when all the three bells will ring together, तो जितनी भी बेल्स हैं ये सब की सब एक साथ कब दोबारा रिंग करेंगी। तो बच्चों बेल वाला क्वेश्चन आएगा तो समझ जाना उसके अंदर आपको क्या निकालना है, एलसीएम। तो एलसीएम किसका निकालेंगे, ट्वेंटी का, थर्टी का और फोर्टी का। अब बच्चों इसका एलसीएम क्या होगा, तो आपको सर वही मेथड, टेबल लिख दो, फोर्टी, फोर्टी टू जा एटी, फोर्टी थ्री जा वन हंड्रेड ट्वेंटी, और ये वन हंड्रेड ट्वेंटी बच्चों क्या आता है, इसके टेबल में भी है, इसके टेबल में भी, बस यही आंसर हो गया, बात खत्म। अब जरा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन तो बेल वाला है, लेकिन अब ये थोड़ा सा अजीब क्वेश्चन है, एक अजीब क्वेश्चन है, क्या है पढ़ लेते हैं जरा। कहता है फोर बेल्स, इस बार बच्चों फोर बेल्स हैं, एक साथ रिंग करती है लेकिन अलग अलग इंटरवल ऑफ टाइम के। कैसे, एक करती है सिक्स सेकंड, एक एट सेकंड, एक ट्वेल्व और एक eighteen seconds. If they starting, if they start ring together at ten A M, अगर दोनों दस बजे एक साथ बजना शुरू करती हैं तो वो सिक्स मिनट के स्पैन में, तो how many times they will ring together in the time span of six minute, कि सिक्स मिनट में कितनी बार रिंग करेंगी, सिक्स मिनट में कितने टाइम्स वो रिंग करेंगी। अब इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं जरा ध्यान दीजिए बच्चों। मैंने क्या बताया था, जब बेल वाला क्वेश्चन होगा तो क्या करना है, जब बेल वाला क्वेश्चन होगा तो सर एलसीएम निकालना होगा। तो एलसीएम निकालिए सिक्स का, एट का, ट्वेल्व का और एटीन का। अब एलसीएम क्या होगा बच्चों? तो सर एलसीएम होगा इसका सेवेंटी टू, लेकिन सेकंड्स। एलसीएम कितना होगा बच्चों? सेवेंटी टू सेकंड्स। अब आपसे ये पूछा गया है कि सिक्स मिनट में कितने बार बजेंगे, सिक्स मिनट में कितने टाइम्स बजेंगे। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे बेल निकालने के लिए बच्चों सिक्स मिनट को, सिक्स मिनट को हम डिवाइड किससे कर देंगे, सेवेंटी टू सेकंड से, सेवेंटी टू सेकंड से। अब ध्यान दो, अगर आपने एक चैप्टर पढ़ा हो रेशियो का बच्चों, तो क्वांटिटीज को कंपेयर करने के लिए यूनिट कैसी होनी चाहिए, सेम। यूनिट कैसी होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। अगर यहां मिनट है तो यहां भी मिनट होना चाहिए। हम इसको कन्वर्ट करते हैं भाई, कन्वर्ट कैसे करते हैं सभी को पता होगा। वन मिनट में कितने सेकंड होते हैं, वन मिनट में सर सेकंड्स होते हैं सिक्सटी सेकंड्स। कितने सेकंड्स होते हैं, सिक्सटी सेकंड्स होते हैं, है ना। चलिए जरा इस पे देख लीजिए। तो बच्चों सिक्स मिनट में कितने होंगे, सिक्स की मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, सिक्सटी से, और डिवाइड किससे करेंगे, सेवेंटी टू से डिवाइड करेंगे सेवेंटी टू से। अब जरा डिवाइड करिए भाई, सिक्स से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व हो जाएगा, और ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, फाइव। तो आंसर कितना आया, फाइव। आंसर आया फाइव, लेकिन, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों आंसर फाइव नहीं है, आंसर इसका फाइव नहीं है, क्योंकि इसका आंसर होना चाहिए फाइव प्लस वन। क्या होगा, फाइव प्लस वन। अब ये फाइव प्लस वन क्यों होगा, ये फाइव प्लस वन क्यों होगा, ध्यान दो बच्चों, वो जो सारी की सारी बेल्स है ना, वो स्टार्टिंग में भी तो एक बार रिंग हुई है। देखो कह रहा है ना, if they start ring together at ten A M, वो पहले भी तो एक बार रिंग हुए हैं ना। तो जब सारी बेल्स एक बार रिंग हुई है तो स्टार्टिंग वाली काउंटिंग नहीं करोगे, करनी पड़ेगी बच्चों। तो जब भी ये वाला क्वेश्चन आएगा तो आपको प्लस वन ऐड करना होगा, इसलिए इसका आंसर क्या होगा बच्चों, सिक्स होगा। कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर फाइव देगा और आप फाइव लगा के आ जाओगे, आंसर गलत हो जाएगा। क्वेश्चन आता हुआ भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, है ना। तो इसलिए गलती की कोई गुंजाइश नहीं रखनी है। क्या कर देंगे, प्लस वन ऐड कर देंगे बच्चों। क्या करेंगे, प्लस वन को ऐड कर देंगे। समझ गए। नेक्स्ट आते हैं, अब बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, यही वाला बेल वाला ये, लेकिन इसमें टाइम दिया होता है। बेल के तीन चार क्वेश्चन होते हैं, सारे टाइप्स मैंने आप, आपको यहां पर दिए हुए हैं ना, ताकि आपकी तैयारी में कोई भी कमी ना रह जाए। कहता है थ्री बेल्स, थ्री बच्चों यहां भी बेल्स होगा, three bells ring simultaneously at eleven A M. बच्चों इलेवन ए एम पे स्टार्ट करते हैं, लेकिन वो रिंग कैसे करते हैं, आफ्टर इंटरवल ऑफ टाइम क्या दिया हुआ है उनका, twenty minutes, thirty minutes and forty minutes. तो कहता है वो अगेन कितने बजे, अब टाइम पूछा है आपसे। अब ये वाला क्वेश्चन भी बिल्कुल सेम है, अगर बेल वाला क्वेश्चन है तो आपको एलसीएम तो लेना ही होगा, ट्वेंटी का, थर्टी का और फोर्टी का एलसीएम ले लीजिए बच्चों, क्या ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिए। अब जरा एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, वही पुराना मेथड, फोर्टी टू जा एटी, फोर्टी थ्री जा वन ट्वेंटी, सर एलसीएम होगा वन ट्वेंटी, एलसीएम होगा वन ट्वेंटी। लेकिन बच्चों ये तो मिनट होगा, ये क्या होगा, मिनट होगा। अच्छा एक बात बताओ मेरे को, एक बात बताओ बच्चों, एक आवर में, वन आवर में कितने मिनट होते हैं? तो आप कहोगे सर सिक्सटी मिनट होते हैं। कितने मिनट होते हैं? सिक्सटी मिनट होते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों वन ट्वेंटी मिनट में कितने आवर्स होंगे, वन ट्वेंटी मिनट में कितने आवर्स होंगे? तो आप कहेंगे सर टू आवर्स, टू आवर्स होंगे। अब आपसे पूछा गया है टाइम कि किस टाइम बेल रिंग करेंगे, तो देखो क्वेश्चन हो गया। अब आपको टाइम निकालना है बच्चों, तो ये बताइए वो पहले कब रिंग हुए थे, कब रिंग हुए थे? तो कहें सर इलेवन ए एम पे, इलेवन ए एम पे रिंग हुए थे। और इलेवन ए एम में अगर हम टू आवर्स को ऐड कर दें, अगर हम टू आवर्स को ऐड कर दें तो क्या होगा? A for apple is the right answer. Very good बच्चों, वेरी गुड। क्या होगा इसका आंसर? होगा वन पी एम, क्योंकि याद रखेंगे बच्चों ए एम और पी एम में, ए एम और पी एम में याद रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना। अब सपोज करो वन ए एम होता तो ए एम थोड़ी लगाते हैं हम, है ना। आपको ए एम और पी एम पर भी ध्यान देना होगा। कहता है find the largest three digit number which is exactly divisible by three four six and eight. बच्चों अब देखो वही क्वेश्चन आने लग गए, लेकिन थोड़ा सा चेंज कर दिया। कहता है largest three digit number, largest three digit number, ऐसा नंबर जो कि लार्जेस्ट भी हो और थ्री फोर सिक्स एट से क्या हो, डिविजिबल भी हो। अब ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करा जाए? इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले आपको एलसीएम निकालना होगा, एलसीएम फाइंड करना होगा, किसका, थ्री का, फोर का, सिक्स का और एट का। अब थ्री फोर सिक्स और एट का एलसीएम क्या होगा? आपको सर इसका आंसर हो गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर। लेकिन आपको तो निकालना है लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर। अब लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर क्या होता है बच्चों? नाइन नाइन नाइन। लेकिन याद रखेंगे क्या कि बच्चों आपको एक ऐसा नंबर फाइंड करना है जो कि एलसीएम किसका हो, ट्वेंटी फोर का, यानी कि ये नंबर मल्टीपल होना चाहिए, ये इसका क्या होना चाहिए, मल्टीपल। तो इसका मल्टीपल तो नहीं है, तो क्या कर सकते हैं, नंबर को फाइंड करने के लिए, नंबर को फाइंड करने के लिए हम एलसीएम से उस नंबर को डिवाइड कर देते हैं। हम एलसीएम से क्या करते हैं, नंबर को डिवाइड कर देते हैं। तो चौबीस से जब हम डिवाइड करेंगे नाइन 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 को, तो आ जाएगा चौबीस फोर जा Ninety six three nine twenty four one जा ट्वेंटी फोर, और बच्चों रिमाइंडर बचेगा फिफ्टीन। क्या बचेगा? रिमाइंडर बचेगा फिफ्टीन। ये जो रिमाइंडर होता है ना बच्चों, ये जो रिमाइंडर होता है, इस रिमाइंडर को ही माइनस कर देते हैं, इस रिमाइंडर को ही क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। तो आंसर कितना आ जाएगा? Nine hundred eighty four. Nine hundred eighty four is the right answer. Nine hundred eighty four is the right answer. अब मैं आपको इसे करने का एक तरीका और बताऊंगा। इसको करने का बच्चों एक तरीका और है। अब वो तरीका क्या है जरा देखो। आपको बच्चों एलसीएम क्या निकाला, ट्वेंटी फोर। अब आप ये देख लो इसमें से ऐसा कोई नंबर है जो ट्वेंटी फोर से डिवाइड हो रहा है, तो कहो सर यही नंबर है, यही नंबर ऐसा है जो ट्वेंटी फोर से डिवाइड हो रहा है। तो आप ऐसे भी कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा। कहता है the largest number which when divisible by six nine and twelve leaves one as remainder. Largest बच्चों इसमें जरा आप एक काम कर लीजिए, लिख लीजिए लार्जेस्ट थ्री, यहाँ पे थ्री मिस हो गया है। Largest three digit number, largest three digit number आपको फाइंड करना है। लेकिन अगर सर कहानी यहां तक होती, ये नहीं लिखा होता लीव्स वन एज रिमाइंडर, तब तो हम कर देते, लेकिन अब सर यहाँ पे बोल रखा है कि रिमाइंडर भी है, तो बच्चों रिमाइंडर से घबराना नहीं है। पहले आपको एलसीएम निकालना है। एलसीएम निकालिए, किसका निकालेंगे? सिक्स का, नाइन का और ट्वेल्व का। अब देखो मेरी ट्रिक काम आएगी कि नहीं। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स का। सर हाँ काम तो आ गई सर, ये थर्टी सिक्स ही इसका एलसीएम है। इसका एलसीएम ही क्या है बच्चों? Thirty six. अब उसके बाद क्या बताया था, लार्जेस्ट नंबर को लिखना, लिखो जरा largest, largest three digit number, largest three digit number क्या होगा बच्चों? ये होगा आपका nine nine nine, nine nine nine. अब उसके बाद क्या बताया था मैंने कि हम क्या करते हैं, एलसीएम से डिवाइड करते हैं किसको, जो हमने लार्जेस्ट नंबर लिखा होता है। चलिए जरा करते हैं। थर्टी सिक्स से डिवाइड करना है किसको, नाइन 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 को। तो क्या होगा, थर्टी सिक्स टू जा सेवेंटी टू, टू और नाइन बच गया सेवन, और नाइन में सेवन क्या बच गया टू, और ये बच गया नाइन। अब जरा डिवाइड करेंगे बच्चों तो आ जाएगा थर्टी थर्टी सिक्स सेवन जा two hundred and fifty two, two hundred and fifty two. अब इसको माइनस करेंगे, नाइन में से टू गया सेवन, सेवन में से फाइव गया टू, बच गया ट्वेंटी सेवन। अब इसको क्या करते हैं, रिमाइंडर को, इस रिमाइंडर को करना होता है इसमें से माइनस, इस रिमाइंडर को करना होता है इसमें से माइनस। तो जब माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा, माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा nine seven nine seven two, nine seven two हो जाएगा। कितना हो जाएगा बच्चों, नाइन सेवन टू। लेकिन अभी एक गड़बड़ और है, याद है ना बच्चों, वन रिमाइंडर, ये जो वन रिमाइंडर है इसको क्या करते थे, मैं क्वेश्चन जरा दिखाता हूं आपको, वापस ले चलता हूं। हमने रिमाइंडर वाला एक क्वेश्चन किया था, देखिए जरा, हाँ ये रहा रिमाइंडर वाला। जब रिमाइंडर बच रहा था तो रिमाइंडर को क्या क्या है, प्लस। रिमाइंडर को क्या क्या है बच्चों, प्लस किया है, तो वहां भी रिमाइंडर को क्या करेंगे, प्लस ही कर देंगे। वहां भी हम रिमाइंडर को क्या करेंगे, प्लस ही कर देंगे। कहाँ गया, एक मिनट जाओ, कहाँ गया जरा ढूंढो। दोस्त हमारा खो गया, दोस्त हमारा खो गया, ये रहा दोस्त हमारा मिल गया बच्चों, है ना। तो रिमाइंडर को क्या करेंगे, प्लस। तो बच्चों आपने रिमाइंडर तो ये माइनस कर दिया, कौन सा, 36 के जो मल्टीपल से आया था, लेकिन अब आपको इसमें 1 को प्लस भी करना होगा। अब आप 1 को प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, 973, 973 is the right answer. इसमें जरा इसको 9 कर लेंगे बच्चों, 9 है ये, 973, 973 is the right answer. जरा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। एलसीएम तो हो गया, अब जरा HCF पे देखें। अब जरा HCF पे बात करते हैं बच्चों। कहता है the HCF of two numbers और more numbers is the greatest number which is a divisor of each of the number. एक ऐसा नंबर जो कि सबसे बड़ा नंबर हो और हर एक नंबर को डिवाइड कर दे। अगर दो नंबर हो तो दोनों को डिवाइड करे, दो से ज्यादा है तो दो से ज्यादा नंबर्स को डिवाइड कर दे। जैसे, जैसे बच्चों अगर मैं आपको बोलूं, मैंने एक नंबर, मैं दो नंबर लिखता हूं, मैंने लिखा 12 और मैंने लिखा 16। अब इस 12 को कौन-कौन डिवाइड कर सकता है? इस 12 के जब हम फैक्टर लिखेंगे बच्चों तो 12 को 1 डिवाइड कर सकता है, 2 डिवाइड कर सकता है, 3 डिवाइड कर सकता है, 4 डिवाइड होगा, 6 डिवाइड होगा और डिवाइड होगा 12। लेकिन 16 को कौन डिवाइड कर सकता है? 1, 2, 4, 8 और 16। 1, 2, 4, 8 और 16। अब देखो इस 12 को और 16 को कौन-कौन डिवाइड कर सकता है जो कॉमन है? 1 भी है, 1 है, ओके सर, 2 है, 2 भी है सर, 4 है, 4 भी है सर, और तो कोई नंबर कॉमन नहीं है, कहोगे नहीं सर। लेकिन बच्चों इसके अंदर से लार्जेस्ट कॉमन कौन है? लार्जेस्ट कॉमन कौन है? तो कहो सर लार्जेस्ट कॉमन कौन है इसके अंदर से? 4। Largest common number, largest common number कौन सा है? तो कहो सर 4 है। इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? इसीलिए इसका नाम है बच्चों HCF, मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। फैक्टर तो हो लेकिन कॉमन भी हो, कॉमन होने के साथ साथ वो आपका क्या हो, हाईएस्ट भी हो। क्या हो बच्चों? हाईएस्ट भी हो, ठीक है। अब HCF को निकालने के मेथड कितने होते हैं? तो HCF को निकालने के बच्चों दो मेथड होते हैं, एक होता है प्राइम फैक्टराइजेशन और एक होता है लॉन्ग डिवीजन। एक होता है प्राइम फैक्टराइजेशन, एक होता है लॉन्ग डिवीजन। चलिए आपको दोनों सिखाते हैं, हम दोनों सिखाते हैं, लेकिन उससे पहले बच्चों मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा जरा HCF की। अगर HCF लिखा है बच्चों तो HCF का मतलब होता है हाईएस्ट Highest common factor, highest common factor. अब हाईएस्ट का मतलब क्या होता है बच्चों? तो हाईएस्ट को हम ये भी लिख सकते हैं बिगेस्ट, हाईएस्ट को हम ये भी लिख सकते हैं बिगेस्ट, बिगेस्ट की जगह हम ये भी लिख सकते हैं मैक्सिमम, मैक्सिमम, मैक्सिमम की जगह बच्चों हम लिख सकते हैं ग्रेटेस्ट। क्या लिख सकते हैं? ग्रेटेस्ट। और ग्रेटेस्ट की जगह बच्चों हम लिख सकते हैं लार्जेस्ट, लार्जेस्ट। क्या लिख सकते हैं? लार्जेस्ट। इन सारे वर्ड्स का मीनिंग क्या है? एक ही है। कौन सा मीनिंग है? कि ये क्या है? सबसे बड़ा नंबर। अब बताइए ऐसे नंबर्स को क्या बोलते हैं? ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं जिनका मीनिंग एक ही होता है लेकिन अलग-अलग होते हैं। अब अगर हम बात करें किसकी, HCF की बात करें तो देखो HCF, HCF, HCF का ही एक और भाई होता है, उसको हम बोल सकते हैं जीसीडी। क्या है? ग्रेटेस्ट कॉमन डिवीजर है ना, उसी को क्या बोलते हैं? HCF बोलते हैं। अब जरा क्वेश्चन करना शुरू करते हैं बच्चों। कहता है find the HCF of 5 and 10। इस क्वेश्चन को तो आप लोग बिना पेन टच करे ही कर सकते हो। क्या है? 5 is the right answer. अब हम जरा करके बताएं आपको। देखो बच्चों कैसे करते हैं जरा। जितने भी नंबर हैं दोनों को हम आपस में डिवाइड कर देते हैं। आपस में क्या कर देते हैं? डिवाइड। बड़े नंबर को छोटे नंबर से डिवाइड कर दो। अगर ये नंबर डिवाइड हो गया, अगर ये नंबर डिवाइड हो गया तो समझ लीजिए वही क्या है आपका HCF। वही क्या है बच्चों इसका HCF। इसी स्टेप को, इसी को क्या बोला जाता है? इसी को बोलते हैं डिवीजन मेथड। क्या होता है? Division method. क्या होता है? डिवीजन मेथड है ये। क्या है बच्चों? Division method. चलिए जरा नेक्स्ट देखते हैं। कहता है find the HCF of 12 and 18। 12 and 18। अब बच्चों इसे करते हैं जरा, है ना। डिवीजन मेथड में हम आगे भी कर सकते हैं, डिवीजन मेथड में हम आगे भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं देखो जरा, ये 12 है और ये 18 है। बच्चों 12 बन जाए तो 12 होगा, लेकिन रिमाइंडर कितना बचेगा? 6। अभी डिवाइड तो नहीं हो सकता, तो हम डिवीजन मेथड में क्या कर सकते हैं, जो रिमाइंडर बच जाता है, जो रिमाइंडर आपका बच जाता है उसी रिमाइंडर को हम डिवाइड कर देते हैं। उसी रिमाइंडर से हम डिवाइड किसको कर देते हैं, ये जो नंबर लिखा होता है जिससे पहले डिवाइड करने की डिवीजर को ही। तो अब 12 को डिवाइड हो जाएगा, 6 से 2 जा 12। और ऐसा कब तक होगा बच्चों? ऐसा जब तक होगा जब तक कंप्लीट डिवाइड ना हो जाए, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? 6। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा। कहता है find the greatest number that will divide 10, 20 and 30। अब बच्चों अब क्या करना है, तीन ऐसे नंबर दे रखे हैं जिनका आपको क्या फाइंड करना है, L H C F, H C F find करना है। तो क्या करेंगे, सबसे छोटे नंबर से सबसे बड़े नंबर को डिवाइड करो पहले तो। तो 10 3 या 30 डिवाइड हो गया, क्योंकि यस सर हो गया।
अब अगर दो नंबर से ज्यादा नंबर हैं तो जिस नंबर से डिवाइड हुआ है उसी नंबर से फिर उस नंबर को डिवाइड करो जो रह गया है। अब रह कौन गया है? ट्वेंटी। तो टेन टू जा ट्वेंटी, टेन टू जा ट्वेंटी कंप्लीट डिवाइड हो गया। अब टेन पे डिवाइड हुआ है बच्चों तो आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया टेन। आंसर क्या हो गया? टेन। अभी हम डिवीजन मेथड ही कर रहे हैं, अभी हम डिवीजन मेथड ही कर रहे हैं। अभी मैं आपको प्राइम फैक्टराइजेशन भी सिखाऊंगा इसके अंदर। ओके यस बच्चों, ten is the right answer. Next question की तरफ चलते हैं। कहता find the greatest common divisor GCD of eighteen, thirty six and fifty four। बच्चों आ गया, देखो वर्ड लिखा मिल गया ना जीसीडी। अब मैं आपको प्राइम फैक्टराइजेशन सिखाऊंगा। भाई प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे करते हैं जरा देखिए। प्राइम फैक्टराइजेशन में क्या करना होता है, इन नंबर्स को क्या करते हैं बच्चों, अलग अलग डिवाइड कर देते हैं। 18 को, 36 को और 54 को। 18 को, 36 को और 54 को। भाई जरा फैक्टराइज करिए। 2 से करेंगे बच्चों कितना आ जाएगा 9, 3 से करेंगे कितना आ जाएगा 3, 3 से करेंगे क्या आ जाएगा 1। अब यहां करिए 2 से करेंगे 18, 2 से करेंगे 9, फिर 3 से डिवाइड करेंगे 3 और 3 से डिवाइड करेंगे बच्चों कितना आ जाएगा 1 आ जाएगा। अब 54 पे आइए, तो जब 54 पे डिवाइड करेंगे क्या आ जाएगा, 2 से करेंगे 27, 27। अब 3 से करेंगे तो क्या आ जाएगा 9, 3 से करेंगे तो क्या आ जाएगा 3 और 3 से करेंगे तो क्या आ जाएगा 1, है ना। सारे नंबर को हमने क्या करते हैं फैक्टराइज। अब आपको ये नंबर देखने हैं, ऐसे नंबर जो कि इधर इधर इधर, यानी कि तीनों में क्या हो कॉमन हो। तीनों में क्या है बच्चों कॉमन हो। अब जरा कॉमन कैसे देखते हैं जरा ध्यान दीजिए, बताओ। देखो बच्चों यहाँ पे 2 है, कहोगे यस सर, यहाँ भी 2 है और यहाँ भी 2 है, इसका मतलब ये तो हो गया कॉमन। तो जो कॉमन हो गया उसको लिख लीजिए, जो कॉमन हो जाए उसको लिख लेते हैं बच्चों। हमने लिख लिया 2, हमने यहाँ पे लिख लिया 2। और कौन सा नंबर कॉमन है, एक मिनट मैं जरा कलर चेंज कर देता हूँ इसका, है ना। हमने क्या लिख लिया 2 लिख लिया बच्चों, 2। देखो ये भी कॉमन है, इसको डार्क कर देते हैं ना, ये भी कॉमन है। अब जरा वापिस आइए, अब बच्चों कहता है 3, तो क्या 3 कॉमन है? 3 यहां पर है, यहां पर है और यहां पर है। हर एक नंबर को आपको कॉमन लेना ही होगा और वो नंबर तीनों में होना चाहिए, तभी आप कॉमन ले सकते हैं। तो 3 यहां भी है, मल्टीप्लाई। अब इस 3 को देखते हैं, क्या ये वाला 3 कॉमन हो सकता है? यहां है, यहां भी है और यहां भी है। सर हो सकता है कॉमन। क्या इनके अलावा भी कोई कॉमन हो सकता है? कहोगे नहीं सर। देखो यहाँ पे बच्चों 2 है लेकिन इधर नहीं है, यहाँ 3 है इधर नहीं है। तो आप जब भी कॉमन देखो तो हमेशा कॉमन आप उस नंबर से देखना जिसमें सबसे कम फैक्टर हुए हो, जिसमें सबसे कम फैक्टर हो आपको वही नंबर देखना होगा, है ना। और ये जो एलसीएम, ये जो नंबर्स आए हैं यही है आपका HCF या फिर जीसीडी, C D, greatest common divisor. अब इसकी मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो बच्चों मल्टीप्लाई करके आंसर क्या हो जाएगा? 18। क्या हो जाएगा? 18 is the right answer, 18 is the right answer. अब आपको एक नंबर, अब आपको एक आसान तरीका और बताऊंगा, एक आसान तरीका और बताऊंगा कि हम कैसे आसानी से HCF निकाल सकते हैं, हम कैसे आसानी से HCF निकाल सकते हैं। जरा देखिए बच्चों, नंबर कितने दिए हुए थे? 18। 18 के बाद क्या दिया होता? 36, और 36 के बाद क्या दिया होता? 54। यही दिया था ना आपको? यस सर। बच्चों क्या करो इसके अंदर, क्या करो इसके अंदर, आप सबसे छोटा नंबर देखो, सबसे छोटा नंबर क्या है? 18। क्योंकि हाँ सर 18 ही है। आप इसी को बाकी नंबर से डिवाइड करके देखो, क्या 18 से 36 डिवाइड हो जाता है? हो जाता है सर। क्या 18 से 54 डिवाइड हो जाता है? हो जाता है सर। अगर बाकी दोनों नंबर इस नंबर से डिवाइड हो जाएं तो यही आपका HCF होगा, यही आपका क्या होगा? HCF होगा। समझ गए? आंसर क्वेश्चन में ही क्या छुपा है? आंसर। क्वेश्चन में ही क्या छुपा होगा बच्चों? आंसर छुपा होगा। समझ गए मेरी बात को? कहेंगे यस सर, बिल्कुल समझ गए सर। चलिए जरा नेक्स्ट देखिए, कहता है find the HCF of two prime numbers. अब बच्चों आ गए ना प्राइम नंबर्स पे, तो देखो जरा ये है 3 और ये है 5, इन दोनों के बीच में जब फैक्टराइजेशन करोगे, जब फैक्टराइजेशन करोगे बच्चों तो क्या आ जाएगा? 3 वन जा 3 और 5 वन जा 5। इन दोनों में कुछ कॉमन आ रहा है? कोई नहीं सर, कॉमन तो कुछ नहीं आ रहा, ये कॉमन जरूर आता है 1। क्या कॉमन आता है? 1 कॉमन आता है। इसीलिए HCF जो होता है 2 प्राइम नंबर्स का बच्चों क्या होता है? 1। क्या होता है? 1 होता है। ओके, समझ गए कि नहीं? कहोगे यस सर समझ गए। आगे देखिए जरा, कहता find the HCF of 3 and 5। अब बच्चों इस क्वेश्चन आपको सॉल्व नहीं करना। देखो ये 3 और 5 दोनों कैसे नंबर हैं? ये 3 और 5 दोनों के दोनों प्राइम नंबर्स हैं। दोनों के दोनों कैसे हैं बच्चों? प्राइम नंबर्स। और प्राइम नंबर्स का HCF क्या होगा? आंसर है 1। सॉल्व ही नहीं करना सर, क्योंकि प्राइम नंबर है इसलिए HCF क्या होगा? डायरेक्ट 1 होगा, डायरेक्ट 1 होगा। नेक्स्ट देखिए बच्चों जरा, कहता find the greatest number that will, that will divide 134, 140, 59, 184 as to leave remainder 9। बच्चों देखो, अब अगर आप समझो ग्रेटेस्ट, तो ग्रेटेस्ट का मतलब मैंने क्या बताया था? HCF। लेकिन HCF में भी रिमाइंडर वाले क्वेश्चन आते हैं। अब रिमाइंडर वाले क्वेश्चन HCF में कैसे करने हैं, तो करने का तरीका क्या है, जो भी नंबर है उसमें से आप रिमाइंडर को माइनस कर दो, रिमाइंडर को माइनस कर दो तो आ जाएगा 125। 159 में से रिमाइंडर को माइनस करो तो आ जाएगा 150।
और 184 में से 9 को माइनस करो तो आएगा 175। अब जो नंबर माइनस करके आते हैं उन्हीं का आपको क्या लेना होता है, HCF। उन्हीं का क्या लेना होता है, HCF। तो आपको HCF किसका लेना होगा, HCF लेना होगा 125, 150 और 175 का। अब मैं आपको HCF लेने का एक आसान तरीका और बताता हूं। आप ना ऑप्शन देखो, ऑप्शन से डिवाइड करो, ऑप्शन में जो सबसे बड़ा नंबर है ना उस सबसे बड़े नंबर से सबको डिवाइड करके देख लो। भाई 35 से क्या ही डिवाइड होता है, क्या 35 से डिवाइड होता है? कोई हाँ सर होता है। क्या 35 से ये डिवाइड होता है? नहीं होता सर, छोड़ दो। 25 से देखिए, 25 से डिवाइड होता है? क्योंकि यस सर। 25 से डिवाइड होता है सर, 6 टाइम्स में डिवाइड होता है। 25 से 125 डिवाइड होता है, होता है सर। तीनों के तीनों नंबर एक ही नंबर से डिवाइड हो गए और यही आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं सर, रिमाइंडर अलग वाला क्वेश्चन, रिमाइंडर अलग वाला क्वेश्चन आ गया। इसमें भी रिमाइंडर अलग अलग क्वेश्चन है। अब जरा देखें कैसे कैसे करते हैं बच्चों। कहता है find the largest number which will divide 38, 45 and 52 leaves remainder 2 3 4। अब रिमाइंडर अलग अलग है। तो सर यहां ध्यान दो बच्चों, लार्जेस्ट लिखा है ना, लार्जेस्ट का मतलब क्या होता है, HCF। HCF find करना है। अब अलग अलग रिमाइंडर है तो अलग अलग माइनस कर दो। भाई 38 से माइनस करो किसको, 2 को, तो क्या बचेगा बच्चों 36। 45 को माइनस करो 3 से तो क्या बचेगा 42। 52 को डिवाइड माइनस करेंगे 4 से तो क्या आ जाएगा 48। अब आप मुझे ये बताइए, इन तीनों नंबर्स का अगर मुझे HCF फाइंड करना है तो क्या मैं ऑप्शन मेथड से नहीं कर सकता? बिल्कुल कर सकता हूं। चलिए ऑप्शन मेथड का इस्तेमाल करके मुझे इसका आंसर बताइए। देखो सबसे पहले 10 से करके देखो, नहीं होता। 8 से करके देखो सर ये होगा, ये नहीं होगा। अब 6 से करके देखो सर, 6 से सारे नंबर डिवाइड हो जाएंगे, यही आंसर है। अब जरा ये वाला करते हैं, है ना। कहता है if the HCF and LCM of two numbers A and B are X and Y then which is true. अब बच्चों इसका मतलब क्या है, मैं आपको एक चीज समझाता हूं। सपोज करिए आपके पास ना दो नंबर है, आपके पास दो नंबर है, फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड। तो बच्चों इनका कोई LCM होगा, क्योंकि हाँ सर LCM तो होगा। इनका बच्चों कोई HCF भी होगा, तो कहेंगे हाँ HCF भी होगा। तो जब दो नंबर गिवन हो, उनका LCM और HCF भी गिवन हो, तो बच्चों एक फॉर्मूला बनता है। क्या बनता है कि first number multiply second number always equal होता है, ऑलवेज इक्वल होता है HCF into LCM। अब कुछ बच्चे कहते हैं सर LCM पहले लिखें कि HCF? बेटा आप कुछ भी लिख दो कोई फर्क नहीं पड़ता। 3 2 या 6 और 2 3 या 6, 3 2 या 6, 2 3 या 6 दोनों सेम ही है। इसका मीनिंग क्या होता है बच्चों, इसको पढ़ते कैसे हैं? इसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। इसको हम पढ़ते हैं product of two numbers, product of two numbers, और इसको बोलते हैं product of Product of HCF, HCF and LCM, product of HCF and LCM, कि बच्चों दो नंबर्स का जो एलसीएम होता है और HCF, उसका जो प्रोडक्ट होता है हमेशा दोनों नंबर्स के प्रोडक्ट के क्या होगा, इक्वल ही होगा। अब जरा इसको देखते हुए आप लोग मुझे ये बताइए क्या होगा। सर मल्टीप्लाई क्या होती है, इक्वल। मल्टीप्लाई क्या होती है बच्चों, इक्वल होती है मल्टीप्लाई, है कि नहीं, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं जरा। कहता है HCF and LCM। अब बच्चों उसी पैटर्न पे आपको क्वेश्चन दे रखा है। कहता है HCF and LCM of two numbers 8 and 48। दो नंबर्स हैं 8 और 48, ये दे रखा है HCF ही दे रखा है। HCF क्या है 8, HCF है 8, LCM है 24, LCM है 24। और ये जो नंबर्स हैं वो नंबर्स क्या दे रखा है, एक नंबर है 24 और एक नंबर आपको फाइंड करना है। अब ये नंबर कैसे फाइंड करें, तो आपको थोड़ी देर पहले एक फॉर्मूला बताया है। क्या फॉर्मूला बताया था कि first number multiply second number equals to HCF, HCF multiply में LCM। तो जरा देखिए फर्स्ट नंबर क्या है, फर्स्ट नंबर तो है 24, सेकंड नंबर हमें फाइंड करना है, LCM है 48। अब जरा डिवाइड करिए, 24 से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, 24 टू जा 48, 8 टू जा 16। तो सेकंड नंबर बच्चों कितना आया, सेकंड नंबर आया आपका 16। सेकंड नंबर क्या आया आपका 16 आया। अब देखो मैंने उस फॉर्मूले को प्रूफ करके दिखाता हूं, मैं उस फॉर्मूले को आपको प्रूफ करके दिखाता हूं। जरा कैसे प्रूफ करते हैं बच्चों, 24 और 16 मल्टीप्लाई करते हैं जरा, 24 और 16 मल्टीप्लाई करते हैं, 16 4 जा 64, 6, 16 2 जा 32 और 6 38, 384 आएगा। अब इसको मल्टीप्लाई करो आपस में, 8 8 जा 64 का 4 कैरी पर लग गया 6, 8 4 जा 32 और कितना जाएगा 38। देखो दोनों का प्रोडक्ट बच्चों कितना आ रहा है, इक्वल आ रहा है। दोनों का प्रोडक्ट क्या आ रहा है, इक्वल आ रहा है। ये हमेशा होगा कि दो नंबर्स का प्रोडक्ट ऑलवेज उनके HCF और LCM के प्रोडक्ट के इक्वल ही होगा। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहता था HCF of two numbers 18 and 27 is 9। अब जरा इसमें कह रहा है फाइंड एलसीएम। बच्चों HCF कितना गिवन है इस बार, HCF है 9। नंबर कौन कौन से हैं, फर्स्ट नंबर है 18 और सेकंड नंबर है 27, सेकंड नंबर है 27 और आपको यहाँ क्या फाइंड करना है, LCM। तो जब आपको दो नंबर्स गिवन हो, उनके HCF और LCM भी गिवन हो, तो उनके प्रोडक्ट इक्वल होते हैं। क्या होता है, first number multiply second number always equal होगा किसके, HCF into LCM। HCF क्या दे रखा है 9, HCF है 9 और LCM आपको फाइंड करना है। 9 3 जा 27 और 18 3 जा 54, 54 is the right answer, 54 is the right answer, है ना। देखो उसी फॉर्मूले से हो गया कितनी जल्दी से। चलिए जरा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काफी क्वेश्चन हम कर चुके हैं। 28, ओहो हो बच्चों LCM आ गया किसका, फ्रैक्शन का।
एलसीएम आ गया फ्रैक्शन का। इससे तो आसान क्वेश्चन ही नहीं है, इससे तो आसान क्वेश्चन ही नहीं है। लेकिन थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं मैं आपको, जरा ध्यान दीजिए। अगर हम बात करें किसकी, फ्रैक्शन की, अगर हम बात करें बच्चों फ्रैक्शन की, तो फ्रैक्शन में दो चीजें होती हैं, जरा बताएंगे फ्रैक्शन में कौन कौन सी दो चीजें होती हैं जो इंपॉर्टेंट होती हैं। फ्रैक्शन को हम कैसे लिखते हैं बच्चों? फ्रैक्शन को बोलते हैं हम लोग numerator upon denominator, numerator upon denominator, यही बोलते हैं ना फ्रैक्शन को, कहोगे हाँ सर। तो बच्चों फ्रैक्शन में दो चीजें होती हैं, जब LCM और HCF पढ़ रहे होते हैं हम फ्रैक्शन में, जब LCM और HCF हम पढ़ रहे होते हैं फ्रैक्शन में, तो आपको याद रखना है बच्चों, क्या याद रखना है, एलसीएम में जब एलसीएम करेंगे तो ऊपर लिखेंगे एलसीएम और नीचे लिखेंगे HCF. अगर HCF फाइंड करने बच्चों तो ऊपर लिख देंगे HCF और नीचे लिख देंगे एलसीएम। अभी सर ऊपर नीचे का मतलब क्या है? सर ऊपर नीचे का मतलब ये है मेरे प्यारे बच्चों, ऊपर होगा न्यूमरेटर और नीचे होगा डेनोमिनेटर। आपको न्यूमरेटर डेनोमिनेटर कुछ याद नहीं रखना। HCF के लिए ऊपर न्यूमरेटर और नीचे डेनोमिनेटर, बस इतना याद रखेंगे। न्यूमरेटर न्यूमरेटर में ही रहेगा, डेनोमिनेटर डेनोमिनेटर में ही रहेगा। बस डिफरेंस क्या है, अगर HCF पूछेगा तो ऊपर HCF नीचे एलसीएम, LCM पूछेगा तो ऊपर एलसीएम नीचे HCF, है ना। अब इस क्वेश्चन को करते हैं, देखो जरा, कहता है एलसीएम, तो बच्चों एलसीएम का मतलब क्या होगा, ऊपर एलसीएम नीचे HCF, तो दोनों दोनों HCF तो हो ही नहीं सकते, दोनों एलसीएम नहीं हो सकते, और अगर एलसीएम पूछा है तो एलसीएम नीचे नहीं हो सकता, इसलिए राइट आंसर क्या होगा, A. A is the right answer. ऊपर वाले सारे लेटर्स ऊपर लिख देंगे, नीचे वाले सारे लेटर्स नीचे ही लिखेंगे, समझ गए। ये बेटा समझ लो ऐसा क्वेश्चन है आपको फ्री के नंबर देगा, ये क्वेश्चन आपको फ्री के ही नंबर दे जाएगा। चलो अब जरा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऐसा ही एक क्वेश्चन आपको यहां दिया हुआ है कि find the LCM of one two three upon ten five और ट्वेंटी। कैसे करेंगे जरा, आपको पता है ना बच्चों, एलसीएम अगर फाइंड करना है तो ऊपर एलसीएम होगा और नीचे क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, नीचे होगा HCF, नीचे होगा HCF। अब जरा एलसीएम बताइए क्या होगा, वन टू थ्री, भाई ऊपर लिखेंगे ऊपर की वैल्यू, नीचे लिखेंगे नीचे की वैल्यू, टेन फाइव और ट्वेंटी। अब जरा आप मुझे अपना टैलेंट दिखाइए, आप लोगों ने एलसीएम भी सीख लिया, आप लोगों ने HCF भी सीख लिया, अब मुझे इसका आंसर बताइए क्या होगा। सर आंसर होगा वन टू थ्री का तो एलसीएम हो जाएगा बच्चों सिक्स और HCF हो जाएगा फाइव, HCF हो जाएगा फाइव हो जाएगा टेन फाइव और ट्वेंटी का, इसलिए आंसर क्या होगा बच्चों बी। अच्छा मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ मेरे नन्हे मुन्ने शिकारियों, अगर मैंने लिखा सिक्स अपॉन फाइव, ये कैसा फ्रैक्शन है? ये बच्चों कैसा फ्रैक्शन है? देखें तो जरा, आप लोगों को पुरानी बातें याद है भी कि नहीं? आप इतने दिन से फ्रैक्शन पढ़ रहे हो तो आपको फ्रैक्शन के बारे में पता है भी कि नहीं? मुझे बताओ सिक्स अपॉन में फाइव कैसा फ्रैक्शन है? हमारे प्यारे बच्चे कहते हैं इम्प्रॉपर, क्या है बच्चों? इम्प्रॉपर।
इम्प्रॉपर कब होता है? इम्प्रॉपर बच्चों तब होता है जब आपका न्यूमरेटर बड़ा हो जाए डेनोमिनेटर से, उसी को क्या बोलते हैं? इम्प्रॉपर। और क्या ये वही कंडीशन नहीं है? बिल्कुल सेम कंडीशन है, न्यूमरेटर बड़ा है डेनोमिनेटर से, इसलिए कैसा फ्रैक्शन है? इसलिए फ्रैक्शन है ये वाला इम्प्रॉपर। समझ गए कि नहीं मेरी बात को बच्चों? नेक्स्ट देखिए, HCF of A C B, A B C D E F, HCF HCF नहीं हो सकता, HCF LCM हो सकता है, LCM LCM नहीं हो सकता। इन दोनों में से आंसर बताओ क्या होगा? 50-50, कौन बनेगा करोड़पति देवियों और सज्जनों? तो हमने आपको ऑप्शन दे दिए हैं 50-50 के, है ना, दो ऑप्शन पहले ही कट कर दिए हैं, ए और डी। बताओ जल्दी से क्या आंसर होगा। आगे देखते हैं जरा, find the HCF of four upon fifteen, two upon five and six upon twenty five. क्या करेंगे? HCF पूछा है तो ऊपर HCF और नीचे मेरे प्यारे बच्चों क्या लेंगे? LCM। तो आप कहोगे four two six, four two six, fifteen, five और ट्वेंटी फाइव। अब इसका आंसर बताइए जरा बच्चों, मैं ही सॉल्व कर लेता हूं, आप लोग जरा मैच करिए। 4 2 और 6 का LCM HCF करोगे तो कितना आएगा? 2। 4 2 और 6 का HCF कितना आएगा? 2 आएगा। 15 5 और 25 का LCM, 15 5 और 25 का LCM आएगा 75 को। सर कैसे पता? आओ जरा ट्रिक बताऊं, ट्रिक बता दूं क्या? 25 2 जा 15, 25 3 जा 75। देखो ये इसके टेबल में भी आता है, ये इसके टेबल में भी आता है, है ना। ट्रिक काम आ रही है कि नहीं? ट्रिक काम ही आएगी, लेकिन कब? जब आप बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर लोगे। जब आप लोग बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर लोगे तब आपको भी ट्रिक आ जाएगी, तब आप लोग को भी ट्रिक समझ में आने लग जाएगी। तो बच्चों C is the right answer, C for cat, बिल्ली, म्याऊं म्याऊं is the right answer. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट चलें क्या? नेक्स्ट चलें, काफी सारे क्वेश्चंस हम लोग कर चुके हैं। देखो 30 क्वेश्चंस हम कर चुके हैं। अब जरा चलो क्वेश्चन को स्किप करते हैं, डेसिमल में है, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अब बच्चों जरा ये वाला क्वेश्चन करते हैं, एक आर्मी वाला। ये क्वेश्चन पढ़ने में जितना बड़ा क्वेश्चन आपको दिख रहा है, करने में उतना ही छोटा है, करने में उतना ही छोटा क्वेश्चन है। ये कहता है आपको कुछ नहीं पढ़ना, एक आर्मी है, आर्मी कंटेनमेंट के अंदर 616 मेंबर्स हैं, इस टू मार्च, उनको मार्च करना है in the band of 32 members, 32 members होने चाहिए। The two groups are to march in the same number of columns, what is the maximum number of columns. बच्चों जैसे ही आपको वर्ड मिले ना मैक्सिमम, आप पूरा सेंटेंस ना भी पढ़ो तो भी आंसर हो जाएगा। मैक्सिमम का मतलब क्या होता है? मैक्सिमम का मतलब होता है सर HCF। मैक्सिमम का मतलब क्या होता है बच्चों? HCF। क्या होता है? HCF। एक्सीलेंट मेरे प्यारे बच्चों, क्या होता है? मैक्सिमम का मतलब होता है HCF। तो आपको 616 एंड 32 का क्या निकालना होगा? HCF। क्या निकालना होगा? HCF। बताइए आंसर क्या होगा, बताओ आंसर क्या होगा। देखो इतना बड़ा क्वेश्चन और इतना छोटा सा काम करना है, इसके अंदर HCF लेना है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। चलिए जरा देखें इसका क्या है, इसका क्या आंसर हो सकता है। 32 16, बच्चों सबसे बड़ा नंबर देखें, सबसे बड़े नंबर से स्टार्ट करते हैं 16 से। क्या ये नंबर 16 से डिवाइड हो रहा है? 16 थ्री या 48, नहीं ये डिवाइड नहीं होगा। 16 से डिवाइड करके देखते हैं जरा होगा क्या, है ना, यही पता लग जाएगा। 16 से डिवाइड करके देखते हैं, 16 थ्री जा 48, 1 में से 8 गया 3, 1 और 6, ये तो डिवाइड ही नहीं होगा, 16 के टेबल में आता ही नहीं है 136। तो बच्चों अब करते हैं 8 से, क्या 8 से डिवाइड हो जाएगा? एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, एट सेवन जा फिफ्टी, अरे सर हाँ हो जाएगा बच्चों, 8 से डिवाइड हो जाएगा, यही इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं जरा, अब आ जाते हैं बच्चों प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में देखो जरा कितने प्यारे प्यारे क्वेश्चंस, अब तक हमने जितना भी सीखा उसी में से मिक्स होके प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं। ये 2023 का लेटेस्ट क्वेश्चन है, अभी जो रिसेंट एग्जाम हुआ था जनवरी में। कहता है the product of two numbers is one one with LCM one one two is four zero two, the HCF of the two numbers. बच्चों ये वाला फॉर्मूला कि दो नंबर्स का प्रोडक्ट इक्वल होता है HCF के और एलसीएम के, ये उसी फॉर्मूले पे बेस्ड क्वेश्चन है, है ना। अब देखो आपको इसमें क्या दे रखा है, फर्स्ट और सेकंड अलग-अलग नहीं दे रखा, लेकिन उसने प्रोडक्ट दे रखा है डायरेक्ट। डायरेक्ट क्या दे रखा है, प्रोडक्ट कितना है 4032, 4032। HCF नहीं पता, फाइंड करना है। एलसीएम सर 112 है, अब डिवाइड कर दें क्या भाई, डिवाइड कर दो। डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, 1 2 से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा 36। कितना आ जाएगा 36। आप लोग डिवाइड करके देख सकते हैं 36 ही आएगा। तो HCF इसका क्या हो जाएगा, 36 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 36 ही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए जरा, कहता है 32 रेड पेन्स 56 ब्लू पेन्स। अब बच्चों देखो क्वेश्चन जितना बड़ा उतना ही छोटा इसका आंसर। 32 रेड पेन्स है, 56 ब्लू पेन्स है, करना क्या है इसके अंदर, C equal makes and the find the biggest pack. जैसे ही आपने बिगेस्ट देखा तो बिगेस्ट का मतलब बच्चों क्या होता है, HCF। बिगेस्ट का मतलब क्या हो गया, HCF हो गया। तो आपको क्या करना है, 32 का और 56 का HCF बता दो क्या होगा। ये डिवाइड होगा 8 से, 8 is the right answer, 8 is the right answer. बताया था ना दोनों नंबर डिवाइड होने चाहिए। 16 से तो डिवाइड ही नहीं होता, 12 से भी कोई डिवाइड नहीं होता, 8 से दोनों डिवाइड हो जाते हैं। तो 8 ही इसका राइट आंसर होगा, 8 ही इसका राइट आंसर होगा। समझ गए, B is the right option. देखो ये 2022 में आया हुआ है। नेक्स्ट देखिए, कहता है the product of HCF and LCM of two numbers. बच्चों फिर से उसी फॉर्मूले पे क्वेश्चन आ गया, 2022 में भी वही क्वेश्चन आया हुआ है। फर्स्ट नंबर multiply second equals to HCF into LCM, है ना। देखते हैं जरा नंबर कौन कौन सा दे रखा है। कहता है one of the number, one number तो दे रखा है 23, सेकंड नंबर आपको फाइंड करना है, लेकिन, लेकिन उसने बच्चों आपको HCF जरूर दे रखा है। HCF कितना है, the product of HCF and LCM. इस बार इन दोनों का प्रोडक्ट दे रखा है साथ में, कितना, 322, 322। अब इसे सॉल्व कर दीजिए। सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, 23 से डिवाइड करेंगे, 23 वन जा 23, 23 फोर जा 92। तो बच्चों सेकंड नंबर क्या हो जाएगा, सेकंड नंबर हो जाएगा 14। सेकंड नंबर क्या हो जाएगा आपका, 14 is the right answer. देखो यही फॉर्मूला फिर से आ गया, मैं कह रहा था ना ये फॉर्मूला बच्चों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, ठीक है। इस पर क्वेश्चन आना ही आना होता है, क्वेश्चन इस पर आना ही आना होता है। चलिए नेक्स्ट देखिए जरा, नेक्स्ट देखिए दी, इसका क्या हो जाएगा, B, B is the right answer. Next देखते हैं, कहता find the smallest number that is divisible by each one of. अब ऐसा ही पैटर्न आपको कराया था ना, ऐसे सेम पैटर्न आपको कराया है कि जब स्मॉलेस्ट नंबर आपसे पूछे और तीन नंबर दे रखे हो तो क्या करना है। ये 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है बच्चों। 9 का, 12 का और 15 का हमको क्या लेना होगा, LCM. और ऐसा ही सेम क्वेश्चन हमने स्टार्टिंग में किया था कि इसका LCM क्या आएगा, 180। सॉल्व कर देंगे, सॉल्व करने के बहुत सारे मेथड है हमारे पास, है ना। चलो एक मेथड से सॉल्व करके देखते हैं, एक मेथड से सॉल्व करके देखते हैं। 9 को, 9, 12 और 15। सबसे पहले डिवाइड किससे करेंगे, सबसे पहले डिवाइड करेंगे सर 2 से। 2 को डिवाइड करेंगे, 9 डिवाइड नहीं होता, 2 6 जा 12, 2 से 15 करेंगे, फिर 2 से डिवाइड करेंगे 9 हो जाएगा, 2 से डिवाइड करेंगे 3 हो जाएगा, फिर से करेंगे 15 हो जाएगा, फिर आगे देखिए फिर करेंगे 3 से तो 3 3 जा 9 हो गया, 3 1 जा 3 हो गया, 3 5 जा 15 हो गया, फिर अगेन देखिए 3 से करेंगे तो क्या हो जाएगा, 3 1 जा 3, 3 1 जा 3 और ये 5 और क्या हो जाएगा 5 1 1 1। अब मल्टीप्लाई कर देंगे तो 2 2 जा 4, 4 3 जा 12, 3 जा 36, 36 5 जा 180। 180 is the right answer, it means D is the right answer. चलिए आगे चलते हैं जरा, आगे चलते हैं। अब एक और क्वेश्चन कहता था if the HCF of two numbers is 12 and their difference is 12। बच्चों एक क्वेश्चन ये आया हुआ था, लेकिन इसको अगर हम ऑप्शन से करें तो ज्यादा आसान हो जाएगा। कहता है दो नंबर ऐसे बताने हैं जिनका HCF तो कितना होना चाहिए 12, और उसके बीच में डिफरेंस भी कितना होना चाहिए, डिफरेंस भी 12 होना चाहिए। आप दोनों कंडीशन को पुट कर लो और आंसर आ जाएगा। देखो इसमें डिफरेंस कितने का है, इन दोनों में डिफरेंस है 12 का, इसमें भी डिफरेंस है 12 का, इसमें भी डिफरेंस है 12 का, इसमें भी डिफरेंस है 12 का। तो डिफरेंस वाली बात तो सबके लिए सही है, लेकिन आपको HCF भी ढूंढना है। अब ऐसा नंबर ढूंढिए जिसका HCF 12 हो। इसका आंसर क्या होगा तो सर इसका आंसर होगा 84 और 96। यही दोनों ऐसे नंबर हैं जिसमें HCF कितना आ रहा है 12। नहीं आता आपको देख के तो देखो कर लो, 84 से 96 को डिवाइड कर दो, 84 से 96 को डिवाइड करो, 84 वन जा 84, रिमाइंडर बचेगा 12। अब 12 से डिवाइड किसको करोगे, 84 को, तो 12 7 जा 84, भाई डिवाइड हो गया। अब यही क्या हो जाएगा आपका HCF, इसलिए यही क्या है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, find the, find the greatest number that will divide 36, 56, 93। ऐसा ही सेम क्वेश्चन कराया है कि ग्रेटेस्ट नंबर पूछा गया है आपसे, ग्रेटेस्ट नंबर पूछा गया है आपसे और रिमाइंडर अलग अलग है। रिमाइंडर में क्या करते हैं बच्चों, माइनस, तो 37 में से क्या माइनस करेंगे, 1, आंसर क्या आ जाएगा 36। 56 में से माइनस क्या करेंगे 2, तो आंसर कितना आ जाएगा 54 हो जाएगा। 93 में से माइनस करेंगे 3, तो आंसर क्या हो जाएगा 90। अब आपको इन नंबर्स के ही क्या लेने हैं, इन नंबर्स के ही आपको लेने होंगे HCF। और HCF मैंने कैसे बताया है, हम कैसे लेते हैं भाई, सबसे बड़ा नंबर है डिवाइड करके देख लेते हैं। 18 है, 18 से डिवाइड हो जाएगा, हो जाएगा सर, 18 से डिवाइड हो जाएगा सर, ये भी हो जाएगा sir. B is the right answer बच्चों, B is the right answer है ना, बी क्या होगा बच्चों, राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए जरा, कहता है the HCF and LCM of two numbers are 6 and 8 6 4। बच्चों देखो यही क्वेश्चन फिर घूम फिर के आ गया, फिर से घूम फिर के आ गया, कौन सा, ये वाला कि first number multiply second number equals to HCF multiply LCM। अब इस बार गिवन क्या क्या है, कहता है the HCF and LCM of two numbers are, HCF है 6, LCM है 864, लेकिन एक नंबर आपको दिया है 96 और आपसे पूछा गया है सेकंड नंबर। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा भाई, 6 से डिवाइड करेंगे तो 6 से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा 16, 16 6 96 होता है, क्योंकि यस सर अगर आपको 16 का टेबल आता है आप उसे ऐसी कर दोगे ओरली, है ना। देखो जरा 16 से डिवाइड करो, 16 5 जा 80, 16 4 जा 64, 54 is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। 2020 में ओहो हो हो बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन आया था बच्चों, ये क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा आया था कि 3 numbers are in the ratio 3 4 5 and their LCM is 2400, then find their HCF। आओ बच्चों जरा, कहता है नंबर्स का रेशियो कितना दे रखा है, 3 4 और 5, 3 4 और 5, और हमें इसका एलसीएम दे रखा है, क्या दे रखा है LCM 2400, 2400। अब इसमें क्या निकालना है आपको HCF। तो HCF निकालने के लिए क्या करते हैं, HCF निकालने के लिए क्या करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, LCM को ना, LCM को ये जो मल्टीप्लाई, ये जो रेशियो दे रखे होते हैं ना, इनके प्रोडक्ट से डिवाइड कर देते हैं, इनके प्रोडक्ट से क्या कर देते हैं डिवाइड। तो 3 4 और 5 से क्या कर देंगे डिवाइड कर देंगे, आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। जैसे एलसीएम कितना दिया हुआ है 2400, HCF और, अ, एलसीएम कितना आ जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फाइव जा सिक्सटी। अब डिवाइड करेंगे जीरो से जीरो, सिक्स से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा forty. Forty is the right answer. Next देखिए द लीस्ट कॉमन मल्टीपल हो, बेटा ये तो क्वेश्चन हवा में ऐसी कर दोगे आप, बिना पेन को उठाए कर दोगे। Least common multiple of three four nine, three four nine का लीस्ट कॉमन मल्टीपल, नाइन का टेबल लिख दो वही आंसर होगा। नाइन का टेबल लिख देंगे वही आंसर होगा। नाइन, नाइन टू जा एटी, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। सर यही आंसर है, थर्टी सिक्स ही क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि ये नंबर बाकी नंबर्स के टेबल में भी आता है, तो thirty six is the right answer. आगे बढ़ते हैं जरा, कहता था LCM of two prime numbers is equal to their. आगे देखो क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा था कि ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, आप देखो आया हुआ है, बताओ इसका आंसर क्या होगा। सर आपने बताया हुआ है एलसीएम क्या होगा, प्रोडक्ट के इक्वल, प्रोडक्ट के इक्वल ही होगा। नेक्स्ट देखिए बच्चों जरा, कहता है find out the smallest number which is divisible by six, ten and twelve and eighteen. चार नंबर से डिविजुअल पूछा है, इसका आंसर बता दीजिए। आंसर है वन एटी, किसका, सिक्स का, टेन का, ट्वेल्व का और एटीन का। चलो करके देखते हैं जरा, है ना, ऐसा ना हो भूल जाए भाई। टू से करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा एटीन। फिर करते हैं टू से, टू से करेंगे थ्री फाइव, टू थ्री जा सिक्स और ये नाइन। अब कोई भी नंबर टू से डिवाइड नहीं हो रहा, अब थ्री से करते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री से फाइव डिवाइड नहीं होता, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। अब और करिए थ्री से, थ्री से करेंगे वन फाइव वन वन। अब ये डिवाइड किससे होगा, फाइव से, वन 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 और वन। अब मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स फाइव जा वन एटी। हाँ बच्चों सही आ रहा है, आंसर सही है आपका, है ना। आंसर आपका क्या है, one eighty is the right answer. Next देखिए जरा, कहता था LCM of two numbers is, ये बच्चों ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। LCM of two numbers is 28 times of their HCF. हमें HCF नहीं बच्चों गिवन है, तो अगर मैं इधर लिख देता हूं इसको, देखो जरा, अगर मैं बच्चों HCF को क्या मान लूं, HCF को अगर मैं x मान लूं तो LCM क्या हो जाएगा, LCM हो जाएगा 28 टाइम्स, इसका मतलब 28x हो जाएगा, हो जाएगा ना। फिर कहता है sum of LCM and HCF, sum of LCM and HCF is 740, है ना बच्चों। अगर मैं HCF और LCM को ऐड कर दूं, LCM को ऐड कर दूं तो 7040 मिल जाएगा। अब ऐड कर देते हैं जरा, H की जगह x, ये 28x इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 170, 1740। ऐड करिए कितना हो जाएगा 290x इक्वल्स टू 1740। डिवाइड कर देंगे तो बच्चों कितना आ जाएगा, डिवाइड कर देंगे आ जाएगा 60। इसका मतलब x की वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, x की वैल्यू हो जाएगी 60।
अब इससे हम क्या निकाल सकते हैं, तो कहता है if one number is 240 then what is the other number. ध्यान दो बच्चों, अगर मैं इससे निकालूं HCF, तो HCF क्या था? तो सर HCF था 60, है ना, HCF तो x के इक्वल था, तो HCF तो हो गया 60, लेकिन LCM क्या होगा बच्चों, LCM था 28x, तो इसका मतलब 28 की मल्टीप्लाई किससे हो जाएगी, 60 से। आप इसको सॉल्व मत करिए, आप इसको सॉल्व मत करिए, इतना ही रहने दीजिए। अब जरा इधर आइए, कहता है वन नंबर। बच्चों जब वन नंबर दिया हो, अदर पूछा हो, तो कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे कि first number multiply second number equals to HCF, HCF multiply LCM, multiply LCM। अब यहां वैल्यू पुट कर दीजिए। देखो फर्स्ट नंबर क्या दे रखा है, फर्स्ट नंबर है 240, फर्स्ट नंबर है 240, सेकंड नंबर हमें फाइंड करना है, सेकंड नंबर फाइंड करना है। HCF कितना है बच्चों, HCF अभी निकाला है 60, HCF कितना है 60, और LCM कितना है, LCM है 28 मल्टीप्लाई 60, 28 मल्टीप्लाई 60। देखो सर ये आपने लिखा कैसे, तो जरा इधर ध्यान दो बच्चों। अगर मैं लिखूं 2x, अगर मैं लिखूं 2x तो इसका मतलब होता है 2 की मल्टीप्लाई x से, 2 की मल्टीप्लाई किससे होगी बच्चों, x से। ऐसी देखो यहाँ पे क्या लिखा था, 28x लिखा था, इसका मतलब 28 की मल्टीप्लाई x से, तो 28 की जगह तो 28 लिख दिया, बीच में मल्टीप्लाई और x की वैल्यू कितनी है 60, तो इसलिए लिखा है 28 इंटू सिक्सटी। अब सॉल्व करते हैं, देखो जरा, अब इधर से इधर सॉल्व करते हैं, 60 से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, 4 हो जाएगा, 60 से डिवाइड करेंगे 4 हो जाएगा, और 4 से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, 4 7 जा 28। तो क्या बचा, second number, second number is equals to six, seven multiply sixty, seven multiply sixty that is, that is बच्चों 420, 420 is the right answer. देखो कितना प्यारा क्वेश्चन दिया है, कितना प्यारा ये होता है क्वेश्चन का लेवल, है ना, कितना क्वेश्चन का लेवल अच्छा है। आपको पहले HCF LCM फाइंड करवाया, देन उसके बाद बताया कि सेकंड नंबर फाइंड करो। आगे चलते हैं, कहता है what is the least number multiple of 23 which divides by. अब बच्चों ये एक ऐसा क्वेश्चन है ना जो आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। जैसे ये बोला गया है 18, 21 और 24, अगर हम इसको देखें तो इसमें से रिमाइंडर क्या बचना चाहिए, 7, 10 और 13, 7, 10 और 13। लेकिन क्वेश्चन के स्टार्टिंग में एक लाइन है कि लीस्ट मल्टीपल ऑफ 23, 23 का क्या होना चाहिए, मल्टीपल। आप इसके अंदर से एक ऐसा नंबर ढूंढ लो जो 23 का मल्टीपल हो। आपको आगे सॉल्व ही नहीं करना इसे, आपको इसे आगे सॉल्व ही नहीं करना। अब इसका आंसर बताइए क्या होगा। जब आप 23 से डिवाइड करोगे ना, एक यही नंबर ऐसा है जो 23 से डिवाइड है। देखो मैं दिखाता हूं, ट्वेंटी थ्री वन जा ट्वेंटी थ्री, बचेगा बच्चों सेवन वन, ट्वेंटी थ्री थ्री जा सिक्सटी नाइन, बचेगा टू और थ्री, ट्वेंटी थ्री वन जा ट्वेंटी थ्री, है ना। कंप्लीट डिवाइड हो गया, इसीलिए यही क्या है इसका राइट आंसर। आगे आपको करने की जरूरत ही नहीं, आगे आपको इस क्वेश्चन को करने की जरूरत ही नहीं। Twenty three is the right answer. Next देखते हैं क्या है, फोर क्लॉक्स। अब देखो वही क्वेश्चन सेम आ गया ना, क्लॉक वाला क्वेश्चन आ गया। अब क्लॉक वाले क्वेश्चन पे आपको मैंने बताया था ना, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन हमने किया भी था। Six second, eight second, twelve and eighteen second. इसको बच्चों ट्वेल्व ए एम पे स्टार्ट किया गया, लेकिन इससे कोई मतलब नहीं है, बस यही पूछा है सिक्स मिनट में कितने टाइम्स रिंग होगा, सिक्स मिनट में कितने टाइम्स रिंग होगा। जब चार बेल एक साथ रिंग करती हैं तो हम क्या करते हैं, हम उसका एलसीएम निकाल लेते हैं, सिक्स का, एट का, ट्वेल्व का और एटीन का। क्या होगा एलसीएम, क्या होगा एलसीएम? तो आपको सर सेवेंटी टू, लेकिन सेकंड्स, सेवेंटी टू लेकिन सेकंड्स में। अब आपको एक बात याद होगी ना बच्चों, ये रखा है सिक्स मिनट, हमें इसमें निकालना था, तो हम क्या कर देंगे, सिक्स मिनट को डिवाइड कर देंगे किससे, सेवेंटी टू से, सेवेंटी टू सेकंड से डिवाइड कर देंगे, लेकिन इसको भी कन्वर्ट करना होगा किसमें, मिनट में, मिनट से सेकंड में, तब हम कर पाएंगे। ये भी सेकंड में और ये भी सेकंड में। अब करिए डिवाइड, सिक्स से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व और ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे फाइव, तो क्या आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा बच्चों फाइव। लेकिन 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 मेरे प्यारे बच्चों, इसका आंसर मैंने क्या बताया था, फाइव प्लस वन करेंगे। क्यों? क्योंकि वो एक टाइम पहले ही रिंग हो चुकी हैं, एक टाइम पहले ही रिंग हो चुकी हैं। They started ring together twelve A M, एक बार वो पहले ही रिंग हो चुकी हैं, एक बार वो सब पहले ही रिंग हो चुकी हैं, तो वही उसका आंसर होगा, वही उसका आंसर होगा। समझ गए मेरी बात को? कहोगे यस सर, है ना। तो बच्चों आंसर क्या होगा, six times, six times is the right answer. Same question आया हुआ है टू थाउजेंड नाइनटीन में, टू थाउजेंड नाइनटीन में सेम क्वेश्चन आया हुआ है बेटा, है ना। अब जरा हम इस क्वेश्चन को कर दें। कहता है एक दूधिया है, वो दूधिया क्या करता है, उसके पास टू कैंस हैं ऑफ मिल्क, जिसके अंदर बच्चों एक तो सेवेंटी फाइव लीटर्स है और एक है फोर्टी फाइव लीटर्स मिल्क। अब वो दोनों को बारी बारी क्या करता है, what will be the measure of the largest vessel. Largest बच्चों देखो वर्ड मिल गया ना, लार्जेस्ट। लार्जेस्ट का मतलब क्या होता है सर? लार्जेस्ट का मतलब होता है एच सी एफ। लार्जेस्ट का मतलब क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? H C F. लार्जेस्ट का मतलब क्या होता है? एच सी एफ होता है। आपको सर एच सी एफ होता है? हाँ बिल्कुल एच सी एफ होता है। अब एच सी एफ किसका निकालना है? सेवेंटी फाइव का और फोर्टी फाइव का। सेवेंटी फाइव का और फोर्टी फाइव का आपको क्या निकालना है? एच सी एफ। अब बताइए आंसर क्या होगा? फिफ्टीन, क्योंकि सबसे बड़ा अगर हम नंबर देखें तो एटीन से तो डिवाइड होता नहीं है, टेन से तो होता नहीं है, है ना। अब फिफ्टीन पे आते हैं तो फिफ्टीन से तो होगा ही, फिफ्टीन से तो होगा ही मेरे प्यारे बच्चों, होगा कि नहीं होगा?
बिल्कुल। आइए जरा अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कहता है Ram and Shyam and Mohan, तीन है बच्चों, तीन बच्चों रनर्स हैं, एक ही ट्रैक पे रनिंग करते हैं, लेकिन कब कब रनिंग करते हैं? 50 मिनट्स, 30 मिनट्स और 75 मिनट्स। इतनी देर में वो लोग एक राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। अब सपोज करिए तीन रनर्स हैं बच्चों, तीन रनर्स हैं, वो तीनों एक साथ भागना शुरू करते हैं, एक साथ भागना शुरू करते हैं, लेकिन एक क्या करता है, रनिंग को जल्दी कंप्लीट कर लेता है, एक क्या करता है, रनिंग को बाद में कंप्लीट करता है, लेकिन उन्हें बहुत सारे चक्कर लगाते हैं पार्क के, तो कभी ना कभी तो ऐसा कोई टाइम आएगा कि वो जाके फिर से दोबारा से मिलेंगे। वो दोबारा कब मिलेंगे, ये वही क्वेश्चन है। तो कहता है after how much time they will meet together for the first time at the starting point, है ना बच्चों। ये क्वेश्चन भी किसका है, एलसीएम का। आपको बेल वाले क्वेश्चन दिखे या रनिंग वाले क्वेश्चन दिखे, क्वेश्चन किसका होगा, ये होगा आपका, किसका होगा बच्चों, ये होगा एलसीएम का। अब एलसीएम आपको निकालना है किसका, एलसीएम निकालना है 75, 50 एंड 30। अब जरा मुझे इसका आंसर बताइए, देखते हैं इसका आंसर क्या होता है। सर इसका आंसर होगा 150 मिनट, इसका आंसर होगा 150 मिनट। लेकिन, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों आंसर तो आवर्स में दिया हुआ है, आंसर तो आवर्स में दिया हुआ है। अब 150 मिनट में कितने आवर्स होंगे, क्योंकि हमें पता है 1 आवर में कितने मिनट होते हैं, 1 आवर में 60 मिनट होते हैं, 1 आवर में 60 मिनट होते हैं, तो 150 मिनट में कितने आवर्स होंगे, 150 मिनट में कितने आवर्स होंगे, तो आपको सर 150 मिनट में आवर्स होंगे 2.5, 2.5 hours. It means D is the right answer. भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कह रहा है बच्चों ये बड़ा ही अजीब क्वेश्चन है। देखो ये क्वेश्चन बच्चों जब आया हुआ एग्जाम में था तो बच्चे बड़ा कंफ्यूज हो गए थे कि सर ये एग्जाम में क्वेश्चन आया तो है लेकिन किस टॉपिक से रिलेटेड है हमें तो यही समझ में नहीं आ रहा। जरा क्वेश्चन को पढ़ते हैं बच्चों। कहता है जब वो मैंगो को काउंट करता है ना, जब वो दो दो करके काउंट करता है, कहता है twos there was one extra. जब दो काउंट करता है, जब दो काउंट करता है बच्चों, टूज है टूज, यहाँ पे टूज, जब वो दो दो करके काउंट करता है तो एक आम बच जाता है, जब वो थ्री करके काउंट करता है तो दो आम बच जाते हैं, जब वो, जब वो चार करके काउंट करता है तो कितने बच जाते हैं आम, तीन, जब वो पांच काउंट करता है तो बच जाते हैं कितने, फोर, जब सिक्स काउंट करता है तो बच जाते हैं फाइव, और जब सेवन काउंट करता है तो एक भी नहीं बचता। जब वो सेवन काउंट करता है तो एक भी नहीं बचता। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि वो जो आम थे ना बच्चों, वो आपसे पूछते बास्केट में कितने आम हैं, तो वो जो आम थे ना मैंगो, वो जो मैंगो थे बच्चों वो किसका मल्टीपल होगा? सेवन का। सेवन का मल्टीपल होगा कि नहीं? क्योंकि जब हमने सेवन सेवन करके काउंट किया तो एक भी रिमाइंडर नहीं बचा, इसका मतलब सेवन का मल्टीपल होगा। अब सेवन का मल्टीपल देखो इसमें से कौन कौन है, तो सर सेवन का मल्टीपल ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, ये दोनों है सेवन का मल्टीपल। लेकिन अब क्वेश्चन करें कैसे, अब क्वेश्चन को करें कैसे, तो मैं आपको जरा बताऊं क्वेश्चन को करना कैसे था। ये क्वेश्चन बच्चों ऐसे करना था, देखो जरा, जब हमने टू काउंट किए, जब हमने टू काउंट किए तो रिमाइंडर बच गया वन, जब हमने थ्री काउंट किए तो रिमाइंडर बच गया टू, जब हमने फोर काउंट किए तो रिमाइंडर बच गया थ्री, जब हमने फाइव काउंट किए तो रिमाइंडर बच गया फोर, सिक्स काउंट किए तो रिमाइंडर बच गया फाइव। इसका मतलब, इसका मतलब बच्चों अगर मैं इन सबको माइनस करूं वन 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 और वन, ये क्वेश्चन कौन सा था बच्चों? ये क्वेश्चन था कॉमन रिमाइंडर का। ये क्या है आपका? Common remainder. अब याद करो ऐसा ही एक क्वेश्चन मैंने आपको कराया था कि जब हम अलग अलग नंबर से डिवाइड करें, अलग अलग नंबर भी क्या बचे, रिमाइंडर में बचे, तब आपको ऐसी कंडीशन में अगर एलसीएम निकालना हो तो आप क्या निकालते थे? एलसीएम तो निकालते ही थे। एलसीएम किसका निकालोगे? टू का, थ्री का, फोर का, फाइव का और सिक्स का। आप मुझे इसका एलसीएम बताओ क्या होगा। सर एलसीएम होगा सिक्सटी, एलसीएम होगा सिक्सटी, एलसीएम तो होगा सिक्सटी होगा, लेकिन, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों अब ये एक ऐसा नंबर है, अब ये एक ऐसा नंबर है जो कि, जो कि बच्चों एलसीएम तो सिक्सटी आ गया, सिक्सटी तो आ गया, लेकिन ये क्या सेवन से डिविजुअल है? क्या ये सेवन से डिविजुअल है? तो आपको कोई नहीं सर। अब सेवन से डिविजुअल होने के लिए क्या करेंगे, आप इसका नंबर देख लीजिए। देखो सिक्सटी का अगर मैं डबल कर दूं, अगर मैं सिक्सटी का डबल कर दूं तो बच्चों कितना आ जाएगा? वन ट्वेंटी। आपको क्या हाँ सर, तो ये अभी भी इसका मल्टीपल है। और वन ट्वेंटी में से वन माइनस करो, वन ट्वेंटी में से वन माइनस करो तो आंसर कितना आ जाएगा? वन नाइनटीन। कितना आ जाएगा? वन नाइनटीन। और ये वन नाइनटीन ना सेवन से डिविजिबल होता है। वन नाइनटीन किससे होता है? सेवन से डिविजिबल होता है। वन नाइनटीन क्या होता है? सेवन से डिविजिबल। अब हमने वन ही क्यों माइनस किया? हमने बच्चों वन इसलिए माइनस किया, हमने वन इसलिए माइनस किया क्योंकि कॉमन रिमाइंडर क्या आ रहा था? कॉमन रिमाइंडर वन आ रहा था। कॉमन रिमाइंडर क्या आ रहा था? वन आ रहा था, इसलिए हमने क्या कर दिया? वन माइनस कर दिया। वन को हमने क्या कर दिया बच्चों? माइनस कर दिया, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? वन नाइनटी, वन नाइनटी। तो बच्चों 2023 से लेकर 2019 तक के सारे क्वेश्चन डिस्कस कर दिए, HCF LCM के जितने टाइप्स हो सकते थे हमने सारे डिस्कस कर दिए। तो इस तरीके से आप लोगों का है ना साथ भी मिला और बेटा हमने आपके साथ साथ ये चैप्टर भी कंप्लीट कर दिया है ना, कंप्लीट कर दिया बच्चों। HCF और एलसीएम पूरे तरीके से कंप्लीट हो चुका है आपका, एक ही क्लास में जड़ से खत्म।